हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का स्वागत है Teaching Pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसके अंदर में फ्रेंड्स हम लोग हमारा यहाँ पर में एक bihar shikshak भर्ती के लिए जो हमारी स्पेशल सीरीज चल रही है, पहली से लेकर बारहवीं कक्षा के लिए जितने भी जीएस के क्वेश्चन हैं उन सभी को हम लोग यहाँ पर में कवर कर रहे हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि आज का जो सेशन है आप लोगों का ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, क्योंकि फ्रेंड्स इसके अंदर में जो मैंने आप लोगों को रिवीजन सीरीज हम लोगों की चल रही थी उसमें से मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि कुछ टेस्ट हम लोग लेंगे। फिर हम लोगों ने डिसाइड किया कि चलिए एक ओपन कॉम्पिटिशन करते हैं, एक ओपन टेस्ट लेकर देखते हैं कि कितने बच्चे यहाँ पर में कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। ठीक है, तो जल्दी जल्दी से आप सभी लोग जुड़ जाइए। यहाँ पर हम लोग बहुत सारे जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ सॉल्व करने वाले हैं। सभी के सभी जितने भी बच्चे हैं पूरा सेशन देखेंगे फ्रेंड्स, आप लोगों ने पूरा सेशन देखना है अच्छे से। आप लोगों को जो यहाँ पर मैं पोल आएगा आप लोग पोल में भी आंसर कर सकते हो आप लोग, ताकि आप लोग बेहतर तरीके से समझ सके कि आप लोग कहाँ स्टैंड कर रहे हो। तो जितने भी लोग जुड़े हुए हैं जल्दी जल्दी से सेशन को लाइक कर देंगे फ्रेंड्स, और शेयर भी कर दीजिए ताकि मैक्सिमम जो है आप लोगों का यहाँ पर एक ओपन कॉम्पिटिशन हो सके। सभी लोग जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे जहां जहां पर मैं भी शेयर किया जा सकता है, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, सभी के सभी लोग। और मुझे यहाँ पर मैं दिखना चाहिए कि हर एक बच्चा जो है अपना अपना यहाँ पर मैं कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहा है और वो चाह रहा है कि भाई आज की क्लास जो है बेहतर तरीके से हो जाए उसकी। ओके, चलिए जी हाँ, पीआरटी के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों का। पहले क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन है आप लोगों का, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एनिहिलेशन ऑफ कास्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है, जल्दी से बताएंगे आप सभी लोग। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स एनिहिलेशन या फिर जाति प्रथा का उन्मूलन, doctor B R Ambedkar. Now friends मैं आपको बता दूं डॉक्टर बी आर अंबेडकर की इंपॉर्टेंट जो पुस्तकें हैं उनकी लिस्ट आप लोगों को यहां पर मैं दी गई है। उनमें से एक है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, सभी लोग लिखेंगे, ठीक है। जाति का उन्मूलन, ये पुस्तक किसने लिखी है? जाति का उन्मूलन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा फ्रेंड्स एक बहुत इंपॉर्टेंट वाली पुस्तक आप लोगों की जो है पाकिस्तान या भारत का विभाजन, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है आप लोगों से, पाकिस्तान या भारत का विभाजन, ठीक है, पाकिस्तान या भारत का विभाजन, पाकिस्तान और पार्टीशन ऑफ इंडिया, ये एक बहुत ही फेमस पुस्तक है डॉक्टर बी आर अंबेडकर की। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आपको बताना चाहूंगा मैं, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जो है उनकी एक पुस्तक है बुद्ध या कार्ल मार्क्स, ठीक है, बुद्ध या कार्ल मार्क्स, बुद्धिज्म, बुद्ध और इस धम्मा और प्लस बुद्ध और कार्ल मार्क्स, दोनों ही पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट है उनकी। प्लस फ्रेंड्स एक चीज है, मूक नायक नाम का अखबार उन्होंने निकाला था जो हर हफ्ते आता था, मूक नायक। तो मूक नायक नाम का अखबार किसका था? डॉक्टर बी आर अंबेडकर का ही था। तो क्या क्या पढ़ाया मैंने आप लोगों को? सबसे पहले पढ़ाया मैंने एनिहिलेशन ऑफ कास्ट किसकी पुस्तक है? डॉक्टर बी आर अंबेडकर की पुस्तक है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, ठीक है, जाति का उन्मूलन, ये आप लोगों को याद रखना है डायरेक्टली। मूक नायक नाम का अखबार किसने निकाला था? तो डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने निकाला था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स पाकिस्तान और पार्टीशन ऑफ इंडिया, भारत, पाकिस्तान या फिर भारत का विभाजन क्या है एक्चुअल में ये चीज, ये पुस्तक इन्होंने लिखी थी यहाँ पर मैं 1945 में पहले ही लिख दी थी कि पाकिस्तान बनेगा या भारत का पार्टीशन होगा, क्या चीज क्या है करके, ठीक है। इसके अलावा थॉट्स ऑन पाकिस्तान नाम की एक उन्होंने बुक लिखी थी, थॉट्स ऑन पाकिस्तान, पाकिस्तान पर उनके विचार।
ये आ, कुछ इंपॉर्टेंट बुद्ध और कार्ल मार्क्स, ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्या बात है फ्रेंड्स, आप लोगों को पहले ही क्वेश्चन के अंदर में हजार जो है आप लोगों ने यहाँ पर बच्चे कर दिए हैं। ऐसे ही आप लोग सभी लोग जल्दी जल्दी से जो है आप लोगों के, ठीक है, करते रहेंगे, आगे में बढ़ते रहेंगे। बिहार के किस जिले में अहद अनहद शब्दों और प्रदर्शनों का उत्सव हुआ है आप लोगों का? Festival of unconditional words and demonstration, ठीक है, festival of unconditional words and demonstration. जल्दी जल्दी से आंसर करिए, जल्दी से सभी लोग जितने भी लोग यहाँ पर में जुड़े हुए हैं, ठीक है, आंसर करते रहेंगे आप सभी लोग जल्दी जल्दी से, ठीक है। अनहद, अहद अनहद शब्दों और प्रदर्शनों का उत्सव, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है आप लोगों का फ्रेंड्स, और बिहार से रिलेटेड है, ठीक है। तो आप लोगों का जो है आंसर यहाँ पर मैं आ गया है फ्रेंड्स, पटना में हुआ था, आंसर याद रखना है आप सभी लोगों ने, पटना के अंदर में आयोजित हुआ था। आपको बता दूं फ्रेंड्स कि अहद अनहद शब्दों का प्रदर्शनों का उत्सव पटना के अंदर में जो आप लोगों का जो बिहार संग्रहालय है उसके द्वारा आयोजित किया गया था, बिहार संग्रहालय के द्वारा। और इसके अंदर में बेसिकली जो प्रसिद्ध विचारक थे, लेखक थे, बुद्धिजीवी थे, उन लोगों को बुलाया गया था कि वो अपने विचारों की प्रदर्शनी कर सके, ठीक है। चलिए, डायरेक्टर कौन थे इसके, इस पूरे के पूरे उत्सव के? सुजाता प्रसाद। नाउ फ्रेंड्स आपको एक क्वेश्चन है, बोडो, डोगरी, संथली, मैथिली, ये भी आपको करवाया है रिवीजन सीरीज के अंदर में, और पूरा याद बार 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 रिवीजन करवा करवा के करवा करवा के आप लोगों को याद करवाया है। बोडो, डोगरी, संथली, मैथिली, ये चार भाषाओं को हमारे आठवीं अनुसूची के अंदर में, एट शेड्यूल में जोड़ा गया है, आठवीं अनुसूची के अंदर में, ठीक है, आठवीं अनुसूची में। पहले चौदह भाषा थी, अभी कितनी हो गई है टोटल? बाईस भाषा हो गई है। तो आपके नाइन्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2003 के जरिए, ठीक है, मैथिली भाषा को जोड़ा गया था, ठीक है। ये पूछा जा सकता है मैथिली भाषा को कब जोड़ा गया, तो बोडो, डोगरी, संथाली, मैथिली 2003 के अंदर में नाइन्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए जोड़े गए थे, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। सभी लोग लाइक एंड शेयर करते रहेंगे फ्रेंड, जितने भी लोग देख रहे हैं, जिन लोगों ने Teaching Pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर सकते हैं, ठीक है। तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है। पहले कितनी भाषा थी आप लोग बताएंगे अब मुझे यहां पर मैं, सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं, पहले ओरिजिनली कितनी भाषा थी आठवीं अनुसूची में आप लोग बताओ? चौदह भाषा थी, ठीक है। अभी कितनी हो चुकी है आप लोगों की? बाईस भाषाएं हो चुकी है, ठीक है। सबसे पहली जो भाषा जोड़ी गई थी वो सिंधी भाषा थी 1967 के अंदर में, इक्कीसवें संविधान संशोधन के जरिए। ओके, हिल स्टेशन जवादी किस राज्य में स्थित है, ये भी आपको करवाया हुआ है। आप लोगों से मैंने जब जो ज्योग्राफी वाला करवा रहा था मैं उसके अंदर में रिवीजन, तो उसमें बताया था कि ये भी आ सकता है। जवादी हिल स्टेशन एक जवादी आपका कहां पर में है? पूर्वी घाट के अंदर में स्थित है, ये मैंने आपको बता दिया। पूर्वी घाट में एक हिंट दिया आप लोगों को, चलो हिंट दिया तो कौन कौन से ऑप्शंस को आप लोग यहां पर में एलिमिनेट कर सकते हो। उत्तर प्रदेश में तो है नहीं है जवादी, उत्तर प्रदेश में तो पूर्वी घाट, पूर्वी घाट की बात कर रहा हूं मैं, तो पूर्वी घाट ईस्टर्न घाट के अंदर में है, तो केरल में नहीं, उत्तर प्रदेश में नहीं हो सकता, उत्तराखंड में नहीं हो सकता। केरल में पश्चिमी घाट है, पूर्वी घाट नहीं है, तो ये भी नहीं हो सकता। तमिलनाडु आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। आप लोगों को बताना चाहूंगा यहाँ इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर में, ठीक है, यहाँ पर मैं आप देख सकते हो फ्रेंड्स की यहाँ पर मैं जवादी, ठीक है, दिख रहा है आप लोगों को यहाँ पर मैं, ठीक है, ये है जवादी हिल्स आप लोगों का, जवादी हिल्स और शेवरॉय, दो याद रखिए आप लोग पश्चिमी घाट की, जवादी और शेवरॉय, जवादी और शेवरॉय, जवादी और शेवरॉय, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स। इसके अलावा आप लोग जो है यहाँ पर में नल्ला मल्ला, ठीक है, नल्ला मल्ला हिल्स, नल्ला मल्ला हिल्स जो है आप लोगों का आंध्र प्रदेश में है। जवादी और शेवरॉय कहाँ पर में, देखो जो मैं बता रहा हूँ वो याद रखेंगे आप लोग, आप लोगों का काम बन जाएगा, ठीक है, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे वैसे करते जाओ। जवादी हिल्स और शेवरॉय हिल्स याद रखो, पश्चिम आप लोगों का पूर्वी घाट में है, तमिलनाडु में। वही नल्ला मल्ला जो है पूर्वी घाट की एक पहाड़ी है आप लोगों की आंध्र प्रदेश के अंदर में। लिखो सभी लोग एक बार, पेपर पास करना है ना, जो जो बता रहा हूँ करते जाओ यहाँ पर मैं आराम से, ठीक है। तो जवादी हिल्स कहाँ पर मैं आप लोगों का, तमिलनाडु के अंदर में है, पूर्वी घाट में, तमिलनाडु के अंदर में। जी हाँ बिल्कुल, ये पूरा का पूरा शिफा आपकी जितनी भी एग्जाम से आप लोगों की पहली से पांचवी या फिर छठवीं से आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं, सारे ही जितने हैं आपके उसके अंदर में जीएस में काम आएगा ही आएगा। साथ ही साथ आप लोगों की जो अदर सब्जेक्ट है अगर आपने उसमें से लिया हुआ है, जैसे ये अगर ज्योग्राफी आपने लिया तो ज्योग्राफी में काम आ जाएगा, आपको जीएस में भी काम आएगा, ठीक है। जो क्वेश्चन में हिस्ट्री का पढ़ा है एनिलेशन वाला, वो जीएस में भी काम आएगा, हिस्ट्री में भी काम आएगा, और पहली से पांचवी वालों के लिए सारी इसमें काम आएगा वो, ठीक है। चलो नाउ फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से उष्णकटिबंधीय घास का मैदान कौन सा सही है, ये बताना है आप लोगों ने, ठीक है। निम्नलिखित में से उष्णकटिबंधीय घास का स्थल कौन सा सही है, ठीक है। स्टेपी जो है फ्रेंड्स, क्या ये घास का मैदान आप लोगों का ग्रीनलैंड के अंदर में है, लानोस, ठीक है, ब्राजील में, सवाना अफ्रीका में, कंपोस्ट वेनेजुएला में। सबसे पहली बात तो फ्रेंड्स आप लोग एक चीज को ध्यान से समझिए, जो भी बच्चे हैं जिन्होंने कल का लेक्चर किया था, मैंने आपको एक चीज बताया था कि भाई लोग उष्णकटिबंधीय घास का मैदान पूछा पूछा गया है अगर ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, तो क्या सवाना ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है क्या? सवाना या सॉरी स्टेपी, स्टेपी आप लोगों का जो है फ्रेंड्स ये शीतोष्ण घास का मैदान है। अब वो कहीं पे भी हो, हमें क्या लेना देना, ठीक है, शीतोष्ण, ठीक है, शीतोष्ण घास का मैदान है वो, घास का मैदान, शीतोष्ण घास का मैदान। और पूछा उष्ण कटिबंधीय है आप लोगों से स्टेपी, ठीक है। जब आपसे पूछा ही है, ठीक है, कि भाई इनमें से इन पांच जो है बच्चों में से आपका बच्चा कौन सा है करके, ठीक है, आपका सरनेम शर्मा है और एक बच्चे का सरनेम दिख रहा है वर्मा है करके, तो आप उसको थोड़ी बोलेंगे कि यार हाँ ये मेरा बच्चा है या नहीं। अरे जब उसका सरनेम ही वर्मा है तो आप अपने बच्चों में कैसे गिनोगे, उसको तो पहले एलिमिनेट कर दो भाई, ये तो हो ही नहीं सकता करके, ठीक है। आपसे पूछा ही उष्णकटिबंधीय है और स्टेपी शीतोष्ण घास का मैदान है, तो उसको तो वो कहीं पे भी हो, ग्रीनलैंड में हो, ठीक है, ब्राउन लैंड में हो, ब्लैक लैंड में हो, व्हाइट लैंड में हो, हमें क्या करना है उससे, तो स्टेपी शीतोष्ण घास का मैदान है, एक नंबर का क्वेश्चन आप लोगों का यहाँ पर में क्लियर हो गया। लानोस जो है फ्रेंड्स आप लोगों का, ठीक है, ये लानोस जो है वेनेजुएला में है, ठीक है, लानोस और कंपोज ब्राजील के अंदर में, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, लेकिन उल्टा सीधा दिया हुआ है। सवाना सही है आपका अफ्रीका के अंदर में, सवाना, ये याद रखना है आप लोगों ने, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। तो प्लीज तीन मैंने बताया यहाँ पर मैं, तीन तीनों के तीनों आप लोग जल्दी से मेरे को यहाँ पर मैं कमेंट करके बताएंगे, जल्दी से सभी लोग लिखेंगे यहाँ पर मैं। ओके, आप लोगों का सभी लोगों का जल्दी जल्दी से आंसर आ जाना चाहिए। लानोस कहाँ पर में, सवाना कहाँ है, कंपोज कहाँ है। <clears throat> Steppe जो है शीतोष्ण घास का मैदान है और मध्य मध्य एशिया में पाया जाता है, मध्य एशिया के अंदर में, मध्य एशिया में पाया जाता है और यूरोप के कुछ भाग में भी पाया जाता है, ठीक है, साउथ यूरोप के अंदर में, साउथ यूरोप में भी पाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन बन सकता है आप लोगों का, प्लीज इसको थोड़ा सा आप लोगों ने याद रखने की कोशिश करनी है। मध्य और उत्तरी, मध्य नॉर्थ, ठीक है, एशिया के अंदर में और साउथ यूरोप के अंदर में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। सवाना आप लोगों का सही लगा हुआ जोड़ी, ये सही आप लोगों को याद रखनी है। आप लोगों को बताना है यहाँ पर मैं कि निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां मेघालय में स्थित है। खासी, गारो, जवादी उपर्युक्त में से एक से अधिक, उपर्युक्त में से कोई नहीं। और बेटा ये आंसर, ये क्वेश्चन का आंसर जो है हर एक बच्चा एक एक जो पहाड़ी है ना यहाँ पर मैं एक एक पहाड़ी कौन सी कहां पर मैं उसका आंसर करेगा। सत्रह सौ बच्चे जुड़ चुके हैं यहाँ पर मैं, मुझे चाहिए जल्दी से यहाँ पर दो हजार प्लस यहाँ पर मैं जल्दी से करेंगे और लाइक का नंबर भी बढ़ा देंगे ताकि ऐसी ही एनर्जी के साथ में मैं आप लोगों को पूरी की पूरी रिवीजन करवा सकूं सभी लोग। तो देखिए खासी, गारो, खासी, जयंतिया, ठीक है, ये मेघालय में है। गारो, खासी और जयंतिया आप लोगों का, गारो, खासी और जयंतिया ये आप लोगों की है। तो गारो, खासी, गारो है, खासी है मेघालय में, तो आंसर उपर्युक्त में से एक से अधिक होगा। कितने लोगों ने आंसर सही लगाया है? ठीक है, डी छियासठ प्रतिशत लोगों ने आंसर लगाया है। जवादी हिल्स कहां पर मैं, अब आंसर करो आप लोग स्टेट, ठीक है, जवादी और शेवरोय, जवादी और शेवरोय, नल्ला मल्ला कहां पर मैं, नल्ला मल्ला आंध्र प्रदेश में, नल, देखो मैंने आपको याद आया, नल्ला मल्ला आंध्र प्रदेश में, जवादी और शेवरोय तमिलनाडु में, पूर्वी घाट की पहाड़ियां, वेरी गुड, तमिलनाडु के अंदर में। देखा आप लोगों ने रिवीजन का पावर कैसे, अगर एक स्ट्रेटेजिक वे के अंदर में एक सही दिशा के साथ में पढ़ा जाए तो कैसे याद हो जाता है आप लोगों को, है ना। तो इसी तरीके से अगर मान लो दो तीन बार और करवा दिया मैंने आपको अलग अलग तरीके से क्वेश्चन, या ये क्वेश्चन एक आध दो बार और देख लिया आप लोगों ने, आपको कितना आसानी से याद होगा। जो बच्चे पेट में रिवीजन बैच के अंदर में जुड़े हुए हैं उन लोगों के लिए तो मजा ही मजा हो गया, क्योंकि वो लोग तीसरी बार इस चीज को कर रहे होंगे वो, ठीक है, इस पर्टिकुलर चीज को। तो बहुत बढ़िया है, ऐसे ही आप लोग करते रहेंगे फ्रेंड्स यहाँ पर मैं। इसके बाद में फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में अगर हम लोग आगे बढ़े, यहाँ पर मैं आप लोगों के ये क्वेश्चन है और इसका आंसर हर एक बच्चा करेगा। और अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को मैंने चैलेंज किया था कि ये चार बुक्स मेरे को याद करके बताओ। थोड़ी देर पहले आप लोगों को चैलेंज किया गया था और आप लोगों ने चैलेंज एक्सेप्ट किया था क्लास में। हर एक बच्चा ने बोला था कि सर बिल्कुल याद कर लेंगे करके, कभी भी पूछ लो। बताओ, ये है आप लोगों की चार बुक पुस्तकें और ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, करंट का, करंट अफेयर्स की चार पुस्तकें हैं ये आप लोगों की, करंट अफेयर्स की चार पुस्तकें। बताइए जल्दी जल्दी से कौन सी वाली पुस्तक किसने लिखी है, और ये ऑप्शन यहां पर मैं दिए हुए आप लोगों को, यहां पर मैं अलग अलग आंसर्स आ रहे हैं फ्रेंड्स अभी आप लोगों के यहाँ पर मैं पर्टिकुलरली अभी फिलहाल के अंदर में कोशिश करते रहिए यहाँ पर मैं, जहां हमारे danish sir रहेंगे वहाँ याद होना ही होना है वर्क। अच्छा, thank you Piyu ji, thank you very much. चलिए जल्दी जल्दी से आंसर करते रहेंगे सभी लोग, देखते हैं कितने लोग आंसर कर पा रहे हैं। दो हज़ार के करीब करीब बच्चे जुड़ चुके हैं फ्रेंड्स। आंसर जो है आप लोगों ने करते रहना है। तो अगर मैं बात करूं स्मोक एंड एशेस, मैंने आपको बताया था कि स्मोक एंड एशेस आप लोगों का धुआं और राख, अमिताभ घोष, ठीक है, उन्होंने घोषणा कर दी कि भाई मैं जो है ओपियम ले रहा हूँ करके। बेसिकली वो ओपियम वाला था ना, ओपियम वाली कहानी आपको बताया था, मैंने याद करवाया था ओपियम वाली ट्रिक से। आज़ाद, गुलाम नबी आज़ाद की कहा वो है आत्मकथा है, जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री रह चुके वो, ठीक है। The golden years, देखो मैंने आपको बताया था कि अच्छी जिंदगी जीना है, अच्छी जो है खुशी भरी जिंदगी जीना है, तो आपका बॉन्ड अच्छा होना चाहिए आप लोगों के घर वालों के साथ में, अपने परिवार वालों के साथ में। अच्छा बॉन्ड रहेगा तो अच्छी जिंदगी जियोगे। जिसका बॉन्ड अच्छा होता है, जिन लोगों के अंदर में एकता होती है, ठीक है, मतलब एकता कपूर नहीं है, एकता मतलब बेसिकली आप लोगों के अंदर में यूनिटी होती है, बॉन्ड अच्छा होता है, तो आप लोग खुश रहते हो कि नहीं रहते हो? बताओ जल्दी से, बात सही है या नहीं? तो आपको अच्छी जिंदगी जीनी है, खुशी भरी जिंदगी जीनी है, तो बॉन्ड अच्छा होना चाहिए। तो रस, रस्किन बॉन्ड डायरेक्टली ट्रिक बन गई आप लोगों की, अच्छी जिंदगी, गुड जिंदगी, जॉयफुल जिंदगी, गोल्डन ईयर्स, आहा क्या सुनहरे दिन थे, क्योंकि बॉन्ड अच्छा था आपका, ठीक है, इसी वजह से। तो ऐसे याद रख सकते हैं आप। डी की जोड़ी भी अगर आप लोग कर लेते तीन के साथ में, डी की जोड़ी तीन के साथ में, तो ये ऑप्शन आप एलिमिनेट कर सकते थे। उसके बाद में अगर मैं आप लोगों को बताऊं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आप लोगों का made in India, made in India Amitabh Kant ने लिखी है, ये भी याद रखेंगे सभी के सभी, एक एक करके हर एक बच्चा, मेरे को एक एक बच्चे से, यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं करीब दो हज़ार बच्चे जुड़ चुके हैं, हर एक बच्चे से ये पूरा चाहिए। स्मोक एंड एशेस किसने लिखी है? अमिताभ घोष ने लिखी है। लिखो कमेंट में। अगर अपने घर वालों के सपने पूरे करने हैं, अपने सपने पूरे करने हैं, एग्जाम क्लियर करना है, छोटी छोटी जो बता रहा हूं ना मैं आप लोगों को यहाँ पर मैं करने के लिए एक्टिविटी, वो करोगे तभी जाकर क्लियर कर पाओगे। याद रखना, ऐसा नहीं है कि बस बैठे हुए यहाँ पर मैं आराम से पॉपकॉर्न खाते हुए और बोले कि हो जाएगा। भाई जो बोल रहा हूँ वो करते रहो। यहाँ पर मैं एक्टिविटी सभी लोगों ने करनी है। Smoke and ashes Amitav Ghosh, Azad नाम की जो पुस्तक है गुलाम नबी आजाद जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, ठीक है। Made in India Amitabh Kant ने लिखी है, ये सीईओ रह चुके हैं नीति आयोग के, ठीक है। गोल्डन ईयर्स रस्किन बॉन्ड ने लिखी है। इंपॉर्टेंट आप लोगों के चा, चारों के चारों क्वेश्चन एक ही साथ करवा दिया मैंने आप लोगों का, ठीक है। तो आंसर जो है आपका क्या होने वाला है यहाँ पर में, ये भी एलिमिनेट हो गया, ये भी एलिमिनेट हो गया आप लोगों का, ठीक है। मेड इन इंडिया जो है आप लोगों के अमिताभ कांत ने लिखी है, सी की जोड़ी चार के साथ में लगेंगी आप लोगों की, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। आंसर डी है आपका, ठीक है। सभी के सभी लोग लिखेंगे पर्टिकुलर, हर किसी बच्चे ने लिखना है यहाँ पर में, अपनी अपना योगदान दोगे, आप लोगों के लिए ही बेहतर होने वाला है ये चीज। चलिए, तो ये पूरी की पूरी चीज है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो यहाँ पर मैं ये पूरी की पूरी बुक की लिस्ट है, चार बुक इंपॉर्टेंट वाली आप लोगों के लिए लगा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। चौरी चौरा इंसिडेंट जो है ये आप लोगों का कब हुआ था, जल्दी से बताएंगे सभी लोग कमेंट के अंदर में। चौरी चौरा इंसिडेंट कब हुआ था आप लोगों का, चौरी चौरा कांड कब हुआ था?
चौरी चौरा इंसिडेंस। तो चौरी चौरा इंसिडेंस जो है फ्रेंड्स आप लोगों को देखने के लिए मिला था, ठीक है, यूपी के अंदर में, ठीक है, उत्तर प्रदेश के अंदर में, गोरखपुर जिले में, गोरखपुर, गोरखपुर में। और ये हुआ था आपका 1922 में, फरवरी 1922 में। ऑप्शन में दिया नहीं है तो आंसर आप लोगों का नन ऑफ the above हो जाएगा, ई आंसर हो जाएगा। कितने लोगों ने ई आंसर लगाया है यहां पर में, ठीक है, अरे 48% लोग जो है उन्होंने आंसर लगाया है सी, ठीक है, कुछ लोगों ने डी लगाया है, एक से अधिक। मैं मतलब बार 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 चौरी चौरा ही हो रहा था कि यहाँ पर मैं क्या करें यार, आज मजा नहीं आ रही, चलो चौरी चौरा कांड 22 पुलिस वालों को जला के आएंगे। क्या करते, चलो 22 पुलिस वालों को जला के आएंगे। भाई एक, एक ही बार हुआ था 1922 में, 4 फरवरी 1922 को हुआ था, तो ऑप्शन में दिया नहीं है तो आप लोगों का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, ठीक है। 4 फरवरी 1922 को नॉन कॉपरेशन मूवमेंट इसी वजह से बंद हुआ था, 22 पुलिस वालों को जला दिया था आप लोगों ने, ठीक है। किस विधेयक, किस भारतीय राष्ट्रपति ने भारतीय डाकघर विधेयक 1986 के लिए पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया था? आपको याद है हमने देखा था कि पॉकेट वीटो का इस्तेमाल किया गया था हमारे जो है ज्ञानी जैल सिंह के द्वारा, जिसके तहत इस जो पर्टिकुलर आप लोगों का बिल था इसमें यह बोला गया था कि जो है सरकार किसी का भी खत पढ़ सकती है यहाँ पर में, लिखे जो खत तुझे तेरी याद में हजारों रंग के नज़ारे बन गए, ठीक है। तो मान लो किसी ने लिखा ये खत और वहां पर मैं रा, राजीव गांधी जी जो है उसका खत लिख खोल के पढ़ रहे हैं, अच्छा क्या लिखा करके, तो राजीव गांधी ने ये बिल लेकर आया था, ज्ञानी जैल सिंह बोले कि नहीं ई नौ चौलबे, ठीक है। तो ज्ञानी जैल सिंह जो कि पहले सिख राष्ट्रपति थे हमारे भारत के, उन्होंने इसके ऊपर में वीटो लगा दिया था। वीटो का मतलब होता है कि उन्होंने उन्होंने अपना अप्रूवल देने से मना कर दिया था, बोला मैं नहीं दे रहा इस पर अप्रूवल, और जब तक वो अप्रूवल नहीं देंगे तब तक कोई भी बिल कानून नहीं बन सकता, ठीक है। चलिए नाउ फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन एक बढ़िया वाला क्वेश्चन आप लोगों का, अरे कहाँ चला गया भाई, आजा भाई, ये क्वेश्चन को करके बताओ आप लोग, ठीक है। Which women from Bihar has been awarded the Swachh Sujal Shakti Samman 2023? स्वच्छ स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान किसको दिया गया है 2023 का? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला आप लोगों का, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिहार का करंट अफेयर से क्वेश्चन, ठीक है। 2200 बच्चे देख रहे हैं, 1100 लाइक्स हो चुके हैं, जल्दी जल्दी से लाइक का नंबर भी 2000 के पार पहुंचाना है। और जिन लोगों ने Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे जल्दी जल्दी से, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान जो है आप लोगों का ये दिया जाता है आपका कौन से मंत्रालय के द्वारा, ये भी क्वेश्चन आ सकता है आप लोगों से। तो बबीता गुप्ता को दिया गया है पहली बात तो, और ये जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है, इसको भी याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। तो जल शक्ति मंत्रालय जो है हमारे भारत का, ये दिया, इसने दिया है स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान। कई सारे लोग जो है ये गलत आंसर लगा सकते हैं कि स्वच्छ सुजल शक्ति जो सम्मान है ये किसने दिया है, तो आप लोग लगा सकते हो यहाँ पर मैं कि हेल्थ मिनिस्ट्री दे रही है या अर्बन मिनिस्ट्री दे रही है, कोई भी आप लोग लगा सकते हो, लेकिन याद रखना है कि जल शक्ति मंत्रालय या इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री लगा सकते हो आप लोग, ठीक है, पर्यावरण मंत्रालय नहीं, जल शक्ति मंत्रालय देता है ये अवार्ड, ये याद रखना है आप लोगों ने। स्वच्छ सुजल शक्ति सम्मान 2023 का बबीता गुप्ता को मिला है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ओके।
देखिए फ्रेंड्स, मंदार हिल्स अभी फिलहाल जो है आप लोगों का न्यूज में था, मंदार की पहाड़ियां। मंदार पहाड़ियां जो है आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि आप लोगों के लिए वैसे भी बहुत इंपॉर्टेंट है मंदार पहा-, मंदार पहाड़ी। आपको पता है बिहार के अंदर में, ठीक है, अ, आप लोगों की जो हिंदू मान्यता है उसके अनुसार ऐसा माना जाता है कि जब समुद्र मंथन हुआ था तो मंदार पहाड़ी को ही लेकर गए थे वहां पर मैं समुद्र मंथन को वो मंथन करने के लिए, जिससे अमृत निकला था और विष भी निकला था। विष को जो है वो शिव जी ने अपने कंठ में रख लिया था, तब से वो नीलकंठ कहलाए थे। मंदार पहाड़िया जो है फ्रेंड जैन परंपरा, जो जैन मान्यता है उसके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जैन, जैनियों के बारहवें नंबर के जो तीर्थंकार थे, ठीक है, उनका जन्म यहाँ पर में हुआ था, ठीक है। तो ये इस तरीके से वासुपूज्य जी जो है जिनका सिंबल भैंसा बताया जाता है, तो इनका जन्म जो है ये यहाँ पर में हुआ था, मंदार पहाड़, उनका जन्म नहीं, उनको कैवल्य ज्ञान यहाँ पर में प्राप्त हुआ था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, कैवल्य ज्ञान इनको यहाँ पर में प्राप्त हुआ था। Just a second, colour change कर लेते हैं अपन ताकि आप लोगों को अच्छे से दिख सके यहाँ पर में, ठीक है। तो बारहवें नंबर के तीर्थंकार थे जिनका नाम था, ठीक है, वासुपूज्य। वासुपूज्य, इनका सिंबल जो था फ्रेंड्स वो भैंसा था, ये याद रखना है आप लोगों ने, भैंसा। और बारहवें नंबर के तीर्थंकार थे, इनको यहीं पर ज्ञान प्राप्त हुआ था मंदार पहाड़ी के ऊपर में, कैवल्य ज्ञान यहीं पे प्राप्त हुआ था और उनका निर्माण भी यहीं पे हुआ था। इसके अलावा मंदार की जो पहाड़ी है आप लोगों की फ्रेंड्स, एक और चीज याद रखेंगे आप सभी लोग, समुद्र मंथन की जो कहानी है वो इसी से जोड़कर देखी जाती है कि भाई जो आ, आ, जो समुद्र मंथन हुआ था वो मंदार पहाड़ियों के थ्रू हुआ था। इसके अलावा ये मंदार पहाड़ियाँ है कौन से वाले जिले के अंदर में, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। काफी सारे बच्चे जिन्होंने, जो बच्चे इसके अंदर में रिवीजन बैच में थे उन लोगों ने तो बिल्कुल आंसर लगा भी दिया है, बिल्कुल जो पूछने के पहले ही, ठीक है। तो मंदार पहाड़ी आप लोगों की बांका जिले के अंदर में है, ये याद रखेंगे आप लोग, बांका जिले के अंदर में सभी लोगों को याद रखना है, बांका जिले में है, बांका में याद रहेंगे आप सभी लोगों को। चलिए, हिंदू और जैन दोनों ही मान्यताओं के लिए इंपॉर्टेंट है। क्यों करंट में न्यूज में थी ये? क्योंकि फ्रेंड्स मल्लिकार्जुन खड़गे जो है कांग्रेस के अध्यक्ष, उन्होंने यहाँ से एक यात्रा निकाली थी, ठीक है, मंदार पहाड़ियों से उन्होंने यात्रा की शुरुआत की थी, तब से वो न्यूज में था, इसी वजह से आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोग। हमारे फ्रेंड्स आप लोगों का इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए। अब जब बात निकली है यहाँ पर मैं जैन तीर्थंकारों की, तो एक क्वेश्चन आपका ये भी बन सकता है, ये हिस्ट्री वाले जो बच्चे हैं उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है ही है, साथ ही साथ में जीएस में भी बन सकता है। चलिए देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं आप लोगों से यहां पर मैं आदिनाथ की, तो ये पहले जैन तीर्थंकार थे, पहले जैन तीर्थंकार जिनको ऋषभ देव भी कहा जाता है, ऋषभ, ऋषभ देव भी इनको कहा जाता है। इनका सिंबल था बुल, ठीक है, वृषभ ही था इनका सिंबल, बुल या फिर इसको वृषभ भी बोलते हैं, बैल, ठीक है। मल्लीनाथ जो है ये उन्नीसवें नंबर के तीर्थंकार थे, इनका सिंबल था वाटर जार या जल कलश, ठीक है। उसके बाद में पार्श्वनाथ ये जो है फ्रेंड्स आपके तेईसवें नंबर के तीर्थंकार है, इनका सिंबल था स्नेक। और संभवनाथ जो है ये आप लोगों के फ्रेंड्स दूसरे नंबर के, तीसरे नंबर के सिंबल तीर्थंकार थे, थर्ड नंबर के, इनका सिंबल था हॉर्स, घोड़ा। तो पहले नंबर के तीर्थंकार ऋषभ देव थे, उनका सिंबल था बुल, तो एक ही जोड़ी वन के साथ ही लगनी चाहिए, तो ये आंसर और ये आंसर नहीं हो सकता आप लोगों का। एक्चुअल क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एग्जाम में पूछा गया। मल्लीनाथ उन्नीसवें नंबर के तीर्थंकार है, वाटर जार है उनका सिंबल, तो दो की जोड़ी चार के साथ लगनी चाहिए, बी की जोड़ी चार के साथ में, तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो गया। अब ये मल्लीनाथ क्यों याद रखना था आप लोगों ने? आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि मल्लीनाथ पुरुष थे या स्त्री थे, इसको लेकर विवाद है। जो जैन परंपरा के अंदर में दो विभाजन है, एक है श्वेतांबर और एक है दिगंबर। जो दिगंबर परंपरा वाले लोग हैं उन लोगों का मानना है कि भाई कोई भी तीर्थंकार स्त्री नहीं हो सकता, हर कोई जो है वो पुरुष होगा, ठीक है। तो उनके अनुसार मल्लीनाथ पुरुष थे दिगंबर परंपरा के अनुसार। वही अगर आप लोग श्वेतांबर परंपरा वालों से पूछोगे कि मल्लीनाथ कौन थे, तो उनका मानना है कि स्त्री थे, महिला थी। उनका मानना है कि उन्नीसवें नंबर के जो मल्लीनाथ थे ये स्त्री थे। तो दिगंबर और श्वेतांबर दोनों के दोनों जो जैन परंपरा के दो पार्ट है, उन लोगों में मान्यताओं के मामले में डिफरेंस है मल्लीनाथ को लेकर। श्वेतांबर परंपरा के लोग मानते हैं कि ये स्त्री थी और दिगंबर परंपरा के लोग मानते हैं कि ये पुरुष थे करके। इसी वजह से फ्रेंड्स उन्नीसवें नंबर के जो तीर्थंकार है उनका आप लोगों को याद रखना जरूरी हो जाता है कि जल कलश था करके। यही से आंसर देखे आप लोग, यही से ऑप्शन जो है आप लोगों के दो, पहले दो से ही ऑप्शन एलिमिनेट हो गया आपका। तेईसवें नंबर के जो तीर्थंकार थे सेकंड लास्ट, उनका सांप है, सर्प है। चौबीसवें नंबर के तीर्थंकार है वर्धमान महावीर। वर्धमान महावीर चौबीसवें नंबर के तीर्थंकार है, बिहार में ही उनका जन्म हुआ था फ्रेंड्स, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, कुंडग्राम नाम की जगह पर। तो आप लोगों को मैं थोड़ा सा बताना चाहूंगा यहाँ पर मैं, ठीक है, चौबीस तीर्थंकार हुए हैं, तो ट्वेंटी फोर्थ नंबर के जो है वो है महावीर, महावीर, ठीक है, महावीर कुंडाग्राम नाम की जगह है बिहार में, कुंडग्राम, वहां पर में उनका जन्म हुआ था कुंडग्राम में, ठीक है, महावीर का। इनका जो सिंबल है वो है लायन या सिंह, सिंह इनका सिंबल है। हर तीर्थंकार का कोई ना कोई सिंबल होता है, इनका सिंबल है सिंह। ओके चलिए, तो सिंह या शेर यहाँ पर मैं आप देख सकते हो, इंपॉर्टेंट वाले जो है आप लोगों के उनका यहाँ पर मैं दे दिया गया आप लोगों का। Now friends आप लोग देखिए चटगांव शस्त्रागार छापे की योजना बनाई थी किसने? चटगांव, चटगांव शस्त्रागार। जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स लाइक एंड शेयर करते रहेंगे। यहाँ पर मैं साढ़े चौबीस सौ लोग जुड़ चुके हैं और तेरह सौ इक्कीस लाइक्स है। चलिए तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम लोग बात करें चिटगांव आर्मरी रेड की, तो चटगांव शस्त्रागार धावा जो है आप लोगों का, इसकी योजना बनाई थी सूर्या सेन ने। चटगांव शस्त्रागार छापा या धावा या जो आपका रेड थी या उन लोगों ने लूट लिए थे हथियार, किससे रिलेटेड है? सूर्या सेन। सूर्या सेन को ही क्या, सूर्या सेन को ही क्या कहा जाता है? मास्टर दा भी कहा जाता है, मास्टर दा। तो मास्टर दा किसको कहा जाता है, ये क्वेश्चन भी आप लोगों का बन सकता है, याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। इनको मास्टर दा के नाम से भी जाना जाता है। चिटगांव आर्मरी रेड उन्नीस सौ तीस के अंदर में इन्होंने ही अंजाम दिया था। बाद में ब्रिटिशर्स ने उनको जो है उन्नीस सौ चौंतीस में फांसी की सजा दे दी थी, फांसी पे लटका दिया था, ठीक है। Now friends एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिहार के किस जिले के अंदर में बॉटलिंग प्लांट, बॉटल बनाने का कारखाना लग रहा है, यहाँ पर में पेप्सी की बॉटलें बनेंगी आप लोगों की, ठीक है, पेप्सी की बॉटल्स यहाँ पर में बनाई जाएंगी आप लोगों की। तो जल्दी से बताइए यहाँ पर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपका, ठीक है।
पेप्सी की जो बॉटल्स है फ्रेंड्स आप लोगों की बनाई जाने वाली है गया में, पूर्णिया में, बेगूसराय में, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो पेप्सी की बॉटल्स जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूं कि आप देख सकते हो यहाँ पर में उन्होंने बिहार के जो चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार, उन्होंने पेप्सी की बॉटल्स जो है उन लोगों के बनाने के लिए बेगूसराय के अंदर में किया है। आप लोगों को पता है फ्रेंड्स कि बेगूसराय जिले के अंदर में बरौनी नाम की जगह है, ठीक है, बरौनी, तो बरौनी के अंदर में बेसिकली लगाया जाएगा यहाँ पर में ये प्लांट, पेप्सी के लिए बॉटल का प्लांट, ठीक है। Seven up, Mirinda, Mountain, Tropicana, Slice, ये सारे के सारी बॉटल्स जो है वो यहाँ पर में बनेगी आप लोगों की, तो बढ़िया है भाई, ठीक है। तो बिहार के अंदर में पेप्सी की बॉटलिंग प्लांट कहाँ पर लगा है? बेगूसराय के अंदर में। इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के हम लोग, ठीक है। रिवीजन के तौर पर आप लोगों का फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी, ठीक है, आप लोगों ने सीआईडी देखा होगा फ्रेंड्स, डॉक्टर साड़ू के, ठीक है, फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी जहां पर हम देखा है ना आप लोगों ने सीआईडी के अंदर में वो आ, कोई भी कोई सबूत मिलता है तो वो लेकर जाते थे उनके पास में। तो कितने जो है यहाँ पर में पुलिस रेंजेस है बिहार की अलग अलग रेंजेस, जिसके लिए डिसाइड किया गया कि फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी बनाई जाएंगी उनके लिए, ताकि वो लोग सही तरीके से जांच कर सके कोई भी केस की। तो नौ रेंजेस के अंदर में बनाया जाने वाला है फ्रेंड्स, नौ पुलिस रेंज के अंदर में इस तरीके से जो है आप लोगों की लेबोरेटरी बनाई जाएंगी। अत्याधुनिक शक्तिशाली लैब्स रहेंगी ये, जिससे कि क्रिमिनल्स को आइडेंटिफाई किया जा सके और केस को जल्दी से जल्दी सुलझाया जा सके। तो नौ अलग अलग रेंजेस के अंदर में विधि विज्ञान प्रयोगशाला का निर्माण करने का फैसला लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। इब्न बतूता पहन के जूता भारत आया था तुगड़ुक तुगड़ुक, कहाँ से और किसके शासनकाल में? तो इब्न बतूता जो है फ्रेंड्स ये आया था मोरक्को से, मोरक्को, मोरक्को, मोरक्को की राजधानी सभी लोग बताएंगे मुझे, राजधानी क्या है, कैपिटल, राजधानी मोरक्को की। यहाँ भूकंप आया था ना अभी थोड़े दिन पहले मोरक्को के अंदर में, तो मोर इब्न बतूता जो है मोहम्मद बिन तुगलक के समय काल के अंदर में आया था और इसकी बुक का नाम है रेहला, बुक का नाम रेहला है, रेहला, और कौन सी भाषा में लिखी थी आप लोग बताएंगे मुझे, ठीक है। राजधानी मोरक्को की राजधानी जो है फ्रेंड्स, मोरक्को अफ्रीका का एक देश है, अफ्रीका, उत्तरी अफ्रीका का, ठीक है, नॉर्थ, नॉर्दर्न, ठीक है, नॉर्दर्न अफ्रीका के अंदर में है ये, उत्तरी अफ्रीका के अंदर में मोरक्को नाम का देश, उसकी राजधानी है रबत, रबत, ठीक है, रबत इज द कैपिटल, ये याद रखना है आप लोगों ने, रबत, ठीक है। इब्न बतूता रेहला नाम की पुस्तक लिखी थी अरबी भाषा के अंदर में, मोहम्मद बिन तुगलक के समयकाल के अंदर में आया था। मोहम्मद बिन तुगलक ने ही इब्न बतूता को चाइना भी भेजा था और वो चाइना गया था केरल होते हुए। तो इब्न बतूता ने केरल के बारे में क्या लिखा है, चाइना जाते जाते उसने केरल की यात्रा की थी, मतलब हिमालय से नहीं गया वो, नीचे से ऐसा घूम के ऐसा गया था केरल, चाइना, तो केरल गया वो। तो केरल के अंदर में उसने लिखा था कि केरल के अंदर में जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो बहुत ही जो है रिस्पेक्टफुल कम्युनिटी है और बिजनेस के अंदर में इन्वॉल्व है, बिजनेस वगैरह वहाँ पर में करती है। ये एनसीईआरटी के अंदर में दिया हुआ है फ्रेंड, सातवीं कक्षा की पुस्तक के अंदर में आप लोगों की, इसी वजह से आपको बता रहा हूँ कि मुस्लिम कम्युनिटी के बारे में केरल, केरल में मुस्लिम कम्युनिटी के बारे में कौन से विदेशी यात्री ने जो है वर्णन किया है अपनी पुस्तक रेहला में, तो इब्न बतूता उसका आंसर हो जाएगा आप लोगों का, ठीक है।
Now friends next question की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों के चंपारण सत्याग्रह के बारे में आप लोगों को बताना है और ये क्वेश्चन का आंसर भाई हर किसी से चाहिए मुझे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चंपारण आंदोलन बताओ जल्दी जल्दी से। बहुत बढ़िया। देखिए फ्रेंड्स आप लोगों के यहाँ पर मैं आंसर्स आने स्टार्ट हो गए आप लोगों के। देखिए अगर हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स चंपारण सत्याग्रह की, तो यहाँ पर मैं जो तीन कठिया सिस्टम था, तीन कठिया सिस्टम जिसमें बोला गया था कि 20 में से तीन हिस्सों के ऊपर में आप लोगों को क्या करना है, ठीक है, आप लोगों ने खेती करनी है नील की, उसके लिए इसको किया गया था, इसकी समस्या का समाधान करने के लिए। राजकुमार शुक्ल जो थे गांधी जी के आने के लिए इन्होंने मनाया था। राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी जैसे जो इंपॉर्टेंट लोग थे वो गांधी जी से इसी आंदोलन के समय में उनकी मुलाकात हुई थी, ठीक है। तो आपके तीनों के तीनों पॉइंट यहाँ पर में सही है, आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इकसठ प्रतिशत लोगों ने आंसर दिया है। मेरे को बताओ कि गांधी चंपारण आंदोलन में गांधी जी के साथ कौन कौन थे? गांधी जी के साथ कौन कौन थे? यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो, राजेंद्र प्रसाद, जेबी कृपलानी। पहले ये दो को याद करो जल्दी से, राजेंद्र प्रसाद और जेबी कृपलानी, जल्दी से लिखो, आगे मैं और बता रहा हूं आप लोगों को। पहले दो याद करो, ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके खाएंगे ना यहाँ पर मैं, बिल्कुल दो, दो, दो नाम याद करो, दो नाम और बता रहा हूं आप लोगों को जो इंपॉर्टेंट है आप लोगों के। ये दो नाम याद कर लिए, सभी लोग लिखेंगे, हर कोई बच्चा लिखेगा, ठीक है, हर कोई बच्चा यहां पर मैं लिखेगा, राजेंद्र प्रसाद और जेबी कृपलानी। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने याद रखना है कि उनके साथ में, ठीक है, जेबी राजेंद्र प्रसाद और जेबी कृपलानी तो थे ही, महादेव देसाई और नरहरि पारेख भी इनके साथ में यहीं पे जुड़े थे। तो ये चार लोगों के नाम आप लोगों ने याद रखने हैं जो चंपारण आंदोलन में गांधी जी के साथ में जुड़े थे। राजेंद्र प्रसाद जो बाद में जाकर भारत के पहले राष्ट्रपति बने, जेबी कृपलानी आज़ादी के समय में फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि जो है आपके इंडियन नेशनल कांग्रेस के अध्यक्ष थे आज़ादी के समय में। महादेव देसाई जो बाद में जाकर गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी बने थे, गांधी जी के पर्सनल सेक्रेटरी बन गए थे महादेव देसाई, नरहरि पारेख, ये सारे के सारे लोग जो है फ्रेंड्स गांधी जी के साथ में चंपारण सत्याग्रह के समय से जुड़े थे, महा जो है गांधी जी के साथ में। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आप लोगों ने। महादेव देसाई, नरहरि पारेख, राजेंद्र प्रसाद, जेबी कृपलानी, इंपॉर्टेंट लोग, चार लोग, ये याद रखेंगे आप लोग। तीन कठिया सिस्टम, तीन कठिया सिस्टम को जो है फ्रेंड्स खत्म किया गया था इंडिगो एग्रेरियन एक्ट के जरिए, ठीक है, नील जो है कृषक कानून के तहत, जिसको पास किया गया था 1918 में। तो चंपारण आंदोलन सफल रहा। 1918 में एक कानून पास किया गया था जिसको इंडिगो एग्रेरियन एक्ट बोला जाता है। इंडिगो एग्रेरियन एक्ट 1918 के जरिए ये तीन कठिया सिस्टम को समाप्त कर दिया गया था।
Now friends, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न अब तक केवल दो विदेशियों को दिया गया है, जिनमें से एक नेल्सन मंडेला है और दूसरे कौन है, ठीक है। तो दो लोगों को दिया गया है, जल्दी जल्दी से बताएंगे और साल के ईयर के साथ में बताएंगे आप सभी लोग। छब्बीस सौ लोग जुड़ चुके हैं and thank you very much friends. यहाँ पर मैं फिफ्टीन हंड्रेड प्लस आप लोगों ने यहाँ पर मैं लाइक्स भी कर दिए हैं। इन पंद्रह सौ प्लस लोगों को यहाँ पर मैं ये सेशन समर्पित, क्योंकि यही वो लोग हैं जो सेशन को आगे बढ़ा रहे हैं, ठीक है, और इन्हीं को समर्पित करते हैं सेशन को पूरा पर, क्योंकि दोनों तरफ से होना चाहिए फ्रेंड्स, आप लोगों की तरफ से रिस्पॉन्स और मेरी तरफ से यहाँ पर मैं एनर्जी। तो आंसर यहाँ पर मैं देखिए आप लोगों का नेल्सन मंडेला से भी पहले जो है फ्रेंड्स आप लोगों का खान अब्दुल गफ्फार खान, जो खान अब्दुल गफ्फार खान जो है इनको दिया जा चुका था। कब दिया गया था आज ही बताया आप लोगों को मैंने सुबह वाली क्लास के अंदर में, जल्दी से बताइए। और एक है नेल्सन मंडेला, दोनों का ईयर बताएंगे आप लोग। खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था नाइनटीन एटी सेवन के अंदर में। जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे, बार बार रिवीजन करोगे, उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, दस बार देखना पड़े तो दस बार देखना चाहिए। नेल्सन मंडेला को उन्नीस सौ नब्बे में दिया गया था, ठीक है। तो ये दो व्यक्तियों को दिया गया है, केवल दो व्यक्तियों को, इंपॉर्टेंट है आप लोगों का। तो आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो खान अब्दुल गफ्फार खान, यहाँ पर मैं आप देख सकते हो फ्रेंड, इनको बादशाह खान के नाम से भी जाना जाता है, ये याद रखना इनको, इनको बादशाह खान के नाम से भी जाना जाता है, बादशाह, ठीक है, खान के नाम से भी इनको जाना जाता है, ठीक है। और इनको सीमांत गांधी भी बोलते हैं, सीमांत गांधी, फ्रंटियर गांधी भी इनको बोला जाता है, पाकिस्तान के गांधी या सीमांत गांधी के नाम से भी ये जाने जाते हैं। उन्नीस सौ दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? जनसंख्या घनत्व मतलब कि भाई छोटे एरिया में ज्यादा लोग रह रहे हैं, छोटा एरिया ज्यादा लोग, तो ये है आपका बिहार, ग्यारह सौ छह लोग रहते हैं हर एक किलोमीटर के बक्से के अंदर में। एक किलोमीटर का बक्सा बना दिया जाए, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर, एक किलोमीटर का, तो ग्यारह सौ छह लोग रहते हैं आप लोगों के। तो बिहार में जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है। सबसे कम कहाँ पर में, चलो अब इतना खर्चा हो ही गया है मालिक, तो सबसे कम कहाँ पर में, सबसे कम तो अरुणाचल प्रदेश के अंदर में फ्रेंड्स, ये याद रखना है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर में कितना है, तो केवल सत्रह है, सत्रह, सत्रह लोग रहते हैं हर एक किलोमीटर के बक्से में। भाई देखो यहाँ कहाँ हर एक किलोमीटर के बक्से में ग्यारह सौ छह लोग और यहाँ पर में केवल सत्रह, है ना। तो अरुणाचल प्रदेश में सबसे कम है, ये याद रखना है आप लोगों ने, केवल सत्रह का जनसंख्या घनत्व है वहां पर में। Now friend Bihar से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स सभी लोग मेरे साथ में दोहराएंगे, हर एक बच्चा, हर एक बच्चा यहां पर मैं दोहराएंगा। बिहार की पॉपुलेशन ग्रोथ कितनी थी दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार ग्यारह के बीच में, कितना प्रतिशत हम लोगों ने तरक्की की है दिन रात मेहनत करके, ठीक है। आप लोगों ने पच्चीस दशमलव चार दो प्रतिशत की दर से आप लोगों ने जो है फ्रेंड्स ग्रोथ की है। डिकेडल ग्रोथ रेट, दशकीय वृद्धि दर इसको कहा जाता है, तो पच्चीस दशमलव चार दो प्रतिशत, ठीक है। आप लोगों में से किसी का योगदान है इसके अंदर में, मतलब दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह के बीच में किसी का बेबी हुआ हो, ठीक है, किसी का है क्या यहां पर में योगदान?
तो भाई 25.42 प्रतिशत जो है यहाँ पर मैं बिहार की ग्रोथ रेट थी, डिकेडल ग्रोथ रेट, ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स मेल सेक्स जो है ओवरऑल सेक्स रेशो कितना है, हर हजार लड़कों के मुकाबले में केवल 918 लड़कियां हैं बिहार के अंदर में। तो भाई जॉब पे जल्दी जल्दी से लगो लड़कों, नहीं तो तुम लोग जो है ना तुम्हारी शादी उदी नहीं होने वाली, ठीक है। 918 ये याद रखना है आप लोगों ने, हर हजार लड़कों के ऊपर में 918 ही लड़कियां हैं। अगर मैं चाइल्ड सेक्स रेशो की बात करूं, यहां पर मैं child sex ratio, child sex ratio मतलब कि 6 साल से छोटे जो बच्चे हैं उन लोगों के अंदर में ये आप लोगों का जो है 935 है बिहार के अंदर में चाइल्ड सेक्स रेशो, हर हजार छोटे बच्चों के मुकाबले में 935 लड़कियां है केवल, बच्चियां है छोटी। फीमेल लिटरेसी रेट आप लोगों की कितनी है, 51.50 है, और मेल लिटरेसी रेट कितनी है, 71.20 है। बट मेरे को ज्यादातर तो यहाँ पर मैं लड़कियां ही दिखाई देती, कौन कितनी लड़कियां यहाँ पर मैं, अच्छा चलो छोड़ो, लड़कियां ही बहुत सारी, लड़के कितने हैं यहाँ पर मैं, हाथ ऊपर करो जल्दी जल्दी से जो लड़के आए, और सच में लड़के हैं, ठीक है, लड़के जितने वो हाथ ऊपर करो, देखे तो कितने लड़के हैं यहाँ पर मैं, 71.20 प्रतिशत जो है लड़कों की लिटरेसी रेट है। ये 51.50 फीमेल वाला एग्जाम में आ चुका है, हो सकता है अब यहाँ पर मैं आ जाए, ठीक है। तो आप किस में आते हो, 51.50 में आते हो या 71.20 में आते हो, अपना अपना लिखो, ठीक है, लिखो 71.50। अच्छा मेल और फीमेल का एक बार पोल दे दिया जाए, ऐसा कुछ बच्चे बोल रहे हैं यहाँ पर में, आप लोग लिखेंगे 71.50 या 51.50 में आते हो, 71.20 और 51.50, अरे चार पोल, ठीक है। चलिए तो ये आप लोगों को याद रखना है, 71.20 वाले काफी सारे लोग हैं। अच्छा एक चीज और बताओ मेरे को, अब बहुत इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट वाला, ये पूरा का पूरा भारत है, बहुत सारी पॉपुलेशन है, यहाँ पर मैं आ जाता आपका बिहार। अब बिहार जो है फ्रेंड्स उसमें पूरे भारत की कितनी पॉपुलेशन रहती है, ये क्वेश्चन अगर बन जाए तो बिहार में पूरे भारत की 8.60 प्रतिशत जनसंख्या रहती है, ठीक है, आठ दशमलव छः छः, आठ दशमलव छः आप लोग याद रखते हो, या फिर रफली जो है वो अप्रोक्सीमेटली आप लोगों का आठ दशमलव पाँच आठ, पाँच आठ प्रतिशत है वो आप लोगों का, ठीक है। तो आठ दशमलव छः अप्रॉक्स आप लोग मान सकते हो उसको, eight point six zero percent पूरे बिहार का, पूरे पूरे भारत का प्रतिशत जो भारत में बिहार में रहता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व सबसे अधिक है, निम्नलिखित में से किस ग्रह का घनत्व सबसे अधिक है, ये बताएंगे आप सभी लोग, कौन सा ग्रह है जिसका घनत्व सबसे अधिक है। तो आप लोगों का फ्रेंड्स घनत्व, घनत्व का मतलब होता है कि अगर एक सेंटीमीटर का मैंने ऐसा क्यूब बना दिया, ठीक है, तो एवरेज इस एक, एक जो है आप लोगों का सेंटीमीटर क्यूब के अंदर में, ठीक है, कितना जो है आप लोगों का मटेरियल आएगा, वो उसका मतलब होता है वन सेंट पर सेंटीमीटर क्यूब, ओके। तो मर्क्यूरी, वीनस, जुपिटर, अर्थ, सबसे ज्यादा घनत्व, सबसे ज्यादा घनत्व अर्थ का है फ्रेंड्स, ठीक है, अर्थ का। और सबसे कम किसका है, तो शनि ग्रह का है सबसे कम। तो पृथ्वी का पांच दशमलव पांच एक चार ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब जो है वो घनत्व है, डेंसिटी, ओके। और सबसे कम जो है वो है आप लोगों का शनि ग्रह का। जितने भी बच्चे हैं आप लोगों को एक आ, मैंने दो डेटा याद करवाया था आप लोगों को, ठीक है। एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, हमारे पृथ्वी का एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, जो ग्रेविटी के कारण जो हमारा एक्सेलरेशन है या ग्रेविटी जिसको आप लोग सिंपली कहते हो, ये कितना है, ओके, वो बताएंगे। और पृथ्वी की, पृथ्वी का पलायन वेग कितना है, पलायन वेग, पलायन वेग, इसको भी हम लोगों ने बहुत ही बढ़िया वाले एग्जाम्पल से देखा था। मैंने आप लोगों से कहा था कि अगर मेरे को मान लो कि आप लोगों में से किसी को एक को उठाकर फेंक देना है ऐसा जोर से, और इतना जोर से फेंकना है आप लोगों को कि भाई आप वापस ही ना आ पाओ, ओके, वापस ही ना आ पाओ, आप पृथ्वी की गुरुत्वाकर्षण को छोड़कर चले जाओ और जाते ही जाओ, जाते ही जाओ, जाते ही जाओ, तो वो आपको कितना स्पीड में फेंकना पड़ेगा। दोनों में कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसी वजह से मैं आपको दोनों को बता दे रहा हूँ। पृथ्वी का अगर आप लोग गुरुत्वाकर्षण बोलोगे, ठीक है, तो ये आपका 9.8, अ, एवरेज जो है आप लोगों का 9.8 मीटर पर सेंटीमीटर स्क्वायर है आप लोगों का, 9.8 मीटर पर सेंटीमीटर, अ, पर second square, metre पर second square, metre पर सेकेंड स्क्वायर है ये, ओके। एक्सेलरेशन का भी यूनिट वही है और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का भी वही है। वही अगर मैं आपको पलायन वेग या एस्केप वेलोसिटी जिसको कहा जाता है, आपको भेजना है मेरे को एस्केप वेलोसिटी, वेलोसिटी, तो कम से कम मेरे को आपको 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से फेंकना पड़ेगा, तभी आप जो है वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल से बाहर जा पाओगे। अगर मैंने ऐसे फेंका, आपको उठाया और ऐसे फेंक दिया, तो आप जाओगे थोड़े ऊपर और टपाक करके नीचे गिर जाओगे। मेरे को अगर इतना फेंकना है कि भाई बाहर ही फेंक दूं मैं आपको वहां से, तो आपको इतना कम से कम इतनी स्पीड से फेंकना पड़ेगा, 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से, ठीक है। चलिए, तो ये याद रखेंगे। निगेटिव मार्किंग है या नहीं सर? मीना मौर्य जी आप कहाँ थे इतने दिन से? निगेटिव मार्किंग नहीं है, ओके। तो 0.69 सबसे कम जो है शनि ग्रह का है आपका, और सबसे ज्यादा पृथ्वी का है 5.51। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कौ-, कौन से साल में फा-, साइन हुआ था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है किस चीज से रिलेटेड? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बताओ जल्दी जल्दी से, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कौन सी चीज से रिलेटेड है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जल्दी जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस चीज से रिलेटेड है? रिवीजन बैच से कैसे ज्वाइन होना है? तो रिवीजन बैच से जो है आप लोग या, अच्छा आंसर दिख रहा है, कोई बात नहीं। आप लोग यहाँ पर मैं देखिए फ्रेंड्स, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है आप लोगों का, ठीक है, 1987 के अंदर में साइन हुआ था। अब बताओ लागू कब हुआ था? देख लिया ना आप लोगों ने आंसर, खुश कर लिया अपने मनमानी, आंसर देख लिया। अब बताओ लागू कब हुआ था और कौन सी चीज से रिलेटेड है। चलो क्वेश्चन ही बदल देंगे हम, bpsc थोड़ी है यहाँ पर में कि क्वेश्चन लीक हो गया तो हम बदल नहीं सकते करके टाइम पे। अरे तुम लोगों ने आंसर देख लिया, मुझे ये बताओ कि तुम ये कौन से देश के अंदर में है करके, ठीक है, कौन से कंट्री के अंदर में है। मेरे को ये बताओ कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से पहले कौन सी वाली चीज आप लोगों की बैठक हुई थी, ठीक है, कौन से साल में हुई थी, उसके पहले बैठक हुई थी आप लोगों की। अरे ये छोड़ो, आप लोग मेरे को ये बताओ कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल का अमेंडमेंट जो 2016 में हुआ था वो कौन सा था आप लोगों का। आप लोगों को क्या लगता है कि आप एक आंसर देख लोगे हम आपसे सवाल नहीं पूछ पाएंगे?
हम्म क्या लगता है आप लोगों को? आप एक सवाल, एक आंसर देख लोगे तो हम आपसे, आप एक आंसर देखोगे हम आपसे दस सवाल पूछेंगे, ठीक है, इससे रिलेटेड डेटा की कमी नहीं है, बस आप अच्छे से पढ़ोगे, जितना ज़्यादा अच्छे से पढ़ोगे उतना ज़्यादा आप लोगों को सिखाया जा सकता है खड़े खड़े यहीं पे आप लोगों के। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है फ्रेंड्स ये ओजोन की परत से रिलेटेड है, ओजोन को खत्म करने वाले जितने भी प्रोडक्ट होते हैं सी एफ सीज वगैरह आप लोगों के, ठीक है, उनसे रिलेटेड है आप लोगों का। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आप लोगों का फ्रेंड्स ओजोन से रिलेटेड है, ओजोन डिप्लीटिंग प्रोडक्ट को कम करना है, ओजोन परत को बचाना है। 1987 के अंदर में ये साइन हुआ था, लागू कब हुआ था आप लोगों का ये? तो लागू हुआ था ये आप लोगों का 1989 के अंदर में लागू हुआ था। मैंने आप लोगों से पूछा कि मॉन्ट्रियल नाम की जगह कहाँ पर में है, तो ये कनाडा के अंदर में है, ये याद रखना आप लोग, कनाडा में। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से पहले वियना कन्वेंशन हुआ था, वियना कन्वेंशन, ये वियना कन्वेंशन जो है आप लोगों को ऑस्ट्रिया की राजधानी है, वियना ऑस्ट्रिया की, ठीक है, ऑस्ट्रिया की राजधानी है। ये 1985 के अंदर में वियना कन्वेंशन हुआ था, उसके बाद में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ। और क्या बोला था मैंने आप लोगों को? आप लोगों को बोला था इसके अंदर में अमेंडमेंट कौन सा है आप लोगों का, तो किगाली अमेंडमेंट आप लोगों का ये था आप लोगों का, Kigali, Kigali amendment, amendment, Kigali amendment उन्नीस सौ सोलह, दो हज़ार सोलह के अंदर में हुआ था आप लोगों का। किगाली नाम की जगह जो है वो कहाँ पर मैं बताएंगे आप लोग, किगाली किसकी राजधानी है, तो किगाली जो है ये रवांडा की राजधानी है, ये भी आप लोगों को बता दिया। लो और कुछ, और कुछ चाहिए? ठीक है, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आपका ओजोन से रिलेटेड है, एटीन से नाइनटीन एटी सेवन के अंदर में साइन हुआ था, लागू हुआ था 1989 के अंदर में। मॉन्ट्रियल नाम की जगह कनाडा में है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल साइन होने से पहले एक मीटिंग हुई थी वियना के अंदर में, वियना जो है ऑस्ट्रिया की राजधानी है, 1985 के अंदर में ये मीटिंग हुई थी आप लोगों की। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो हुआ था आप लोगों का, इसके अंदर में किगाली अमेंडमेंट किया गया है। किगाली नाम की एक जगह पे रवांडा में, अफ्रीका की कंट्री है रवांडा, वहाँ पर में किगाली नाम की जो उसकी राजधानी है किगाली, वहाँ पर में सब लोग वापस से मिले, बोले कि वापस से अमेंडमेंट करते हैं, कुछ ना कुछ नया बनाते हैं, यहाँ पर में बच्चे लोग जो है वो आंसर देख लेते हैं, तो सर को कुछ ना कुछ बताने के लिए चाहिए होगा करके वापस से। तो उन लोगों ने बोला यार कि ये बिहार के बच्चे ना आंसर देख लेते हैं और फिर बोलते हैं आंसर दिख रहा, आंसर दिख रहा, आंसर दिख रहा, ठीक है, तो बोले किगाली अमेंडमेंट कर देते, कुछ तो नया पूछेंगे सर बढ़िया से मस्त पे कि इन लोगों से। तो किगाली अमेंडमेंट किया गया आप लोगों का 2016 के अंदर में, ठीक है। किगाली नाम की जगह कहाँ पर मैं एक और क्वेश्चन बन जाएगा बोले उन लोगों ने दानिश सर के लिए, तो रवांडा की राजधानी है किगाली, ठीक है, अफ्रीकन कंट्री है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। चलो आ जाओ आगे आ जाओ, कहाँ गया भाई? Protection of ozone layer, ozone परत के संरक्षण के लिए कौन सा पर्यावरण सम्मेलन सम्मेलन हुआ था आप लोगों का, कौन सा पर्यावरण सम्मेलन अपनाया गया था, ठीक है, ओजोन परत के संरक्षण के लिए।
ओजोन संरक्षण के लिए। अभी आप लोगों को बताया फ्रेंड्स कि एक आप लोगों का यहाँ पर में कन्वेंशन हुआ था, प्रोटोकॉल अलग है, कन्वेंशन अलग है, ठीक है, कन्वेंशन। तो ये क्वेश्चन जो है ना यहाँ पर मैं दो ऑप्शन आप लोगों के एक साथ यहाँ पर में हो गए, लेकिन आप लोग बता दोगे मुझे कि कन्वेंशन कौन सा था, कन्वेंशन, क्योंकि क्वेश्चन में कन्वेंशन पूछा है आप लोगों से, है ना। तो कन्वेंशन, तो कन्वेंशन आप लोगों का जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने, ये आप लोगों का हुआ था आपका कहाँ पर में, वियना नाम की जगह पे कन्वेंशन। तो कहानी कुछ इस प्रकार से है, फिर से बता देता हूँ आपको। वियना नाम की जगह पे, वियना नाम की जगह के ऊपर में 1985 के अंदर में मुलाकात होती है, किसी रोज तुमसे मुलाकात होगी, तो वही वाला कन्वेंशन, ठीक है, कन्वेंशन आप लोगों का कन्वेंशन। इसमें बैठक में निर्णय लिया गया कि भाई ओजोन की परत जो है, ओजोन की परत danish sir बहुत ज़्यादा खराब हो रही है, ठीक है, बच्चों को बता देना कि 1985 के अंदर में हम लोग मिले थे, हमारे जाने के बाद में बच्चों को बता देना कि हम लोगों ने उनके लिए सोचा था करके कि वियना कन्वेंशन में हम लोग मिले। फिर उसके बाद में हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने जो है मॉन्ट्रियल नाम की जगह पे फिर से मिले हम लोग, मॉन्ट्रियल नाम की जगह पे, वहां पर मैं एक प्रोटोकॉल साइन किया। प्रोटोकॉल का मतलब होता है, ठीक है, एक आ, कुछ नियम बनाए हम लोगों ने। ये हम लोगों ने साइन किया था 1987 के अंदर में, इसको हम लोगों ने लागू किया 1989 के अंदर में। तो वियना कन्वेंशन हो, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो, ओजोन से रिलेटेड है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है फ्रेंड साइन हुआ था आप लोगों का सिक्सटीन सितंबर, ठीक है, 1987 को, और इसी वजह से आप लोग जो है 16 सितंबर को मनाते हो ozone day, ozone day, ozone day. लो एक और क्वेश्चन आप लोगों का क्लियर हो गया, एक नंबर और मिल गया आप लोगों को, प्लस वन मार्क्स, ठीक है, एक नंबर और मिल गया आप लोगों को। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है बताओ? तो वियना कन्वेंशन जो है फ्रेंड्स, कन्वेंशन की बात हो रही है ना, कन्वेंशन बोला है तो कन्वेंशन आप लोगों का वियना कन्वेंशन हुआ था 1985 के अंदर में, ठीक है। चलिए अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं जितने भी लोग देख रहे हैं, जितने लोग यहाँ पर मैं जुड़े हुए हैं, 3000 के करीब, 2027 यहाँ पर मैं लाइक्स हो चुके हैं, 2027 लाइक्स हो चुके हैं। अगर आप लोगों को लग रहा है कि फ्रेंड्स ऐसे ही मैं आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन देता रहूँ, ठीक है, तो आप सभी के सभी जितने लोग यहाँ पर मैं करीब 3000 के करीब लोग हो चुके हैं, मेरे को नेक्स्ट दो क्वेश्चन के अंदर मैं आप लोगों के सारे के सारे लोगों का यहाँ पर मिल जाता है, तो मैं इसी तरीके से आप लोगों को और करवाता रहूंगा, क्योंकि काफी सारी पूरी टीम जो है फ्रेंड्स कंटिन्यूअसली इसके ऊपर मैं एफर्ट करती है। प्रसिद्ध चीनी यात्री ह्वेन सांग ने किस सम्राट के शासनकाल के दौरान भारत का दौरा किया था? इसके अंदर में कम से कम 10 क्वेश्चन बताए जा सकते हैं आप लोगों को इस क्वेश्चन के थ्रू, सिर्फ एक क्वेश्चन और 10, एक क्वेश्चन से 10 नंबर का डेटा आपको दिया जा सकता है, कम से कम 10 नंबर का। वैसे तो बहुत सारी और भी चीजें आप लोगों के। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं पर्टिकुलरली यहां पर मैं बात करूं आप लोगों से, तो ह्वेन सांग आप लोगों का ये चीनी यात्री था, इसकी जो पुस्तक है उसका नाम है सी यू की, ठीक है, ये सम्राट हर्षवर्धन के समय में आया था। ह्वेन सांग की अगर मैं बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स, तो इसको जो है प्रिंस ऑफ ट्रेवलर्स कहा जाता है, prince of travellers, prince of travellers, travellers.
यात्रियों का राजकुमार। तो या, यात्रियों का राजकुमार किसको कहा जाता है? तो यात्रियों का राजकुमार ह्वेनसांग को कहा जाता है। ये याद रखो आप लोग, यात्रियों का राजकुमार, प्रिंस ऑफ ट्रेवलर्स। ये जो है फ्रेंड्स नालंदा यूनिवर्सिटी में आया था। नालंदा में, नालंदा में उसने स्टूडेंट की तरह काम किया है या टीचर की तरह? दोनों। पहले स्टूडेंट की तरह काम किया है, स्टूडेंट, फिर बाद में टीचर भी बना था वहां पर में वो। ये याद रखना है आपने, स्टूडेंट और टीचर दोनों की तरह काम किया नालंदा के अंदर में उसने। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका। हर्षवर्धन के समय में आया और हर्षवर्धन को एक उपाधि दी। कौन सी वाली उपाधि दिया था उसने हर्षवर्धन को? शीलादित्य। शीलादित्य। तो शीलादित्य किसकी उपाधि थी? एक क्वेश्चन आपका बन गया, शीलादित्य हर्षवर्धन की उपाधि थी। किसने दी थी? ह्वेनसांग ने दी थी उसको। तो ये आप लोगों का क्वेश्चन बन गया, शीलादित्य किसने दी थी उपाधि? ह्वेनसांग ने। और किसकी उपाधि थी? हर्षवर्धन की उपाधि थी शीलादित्य। ये आपका क्वेश्चन बन गया है। जब मैं देख रहा हूँ यहाँ पर मैं कितने लोग रिस्पॉन्स दे रहे हो, उस हिसाब से फिर फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर मैं और आगे बढ़ते रहेंगे यहाँ पर मैं। तो हर्षवर्धन जो है आप लोगों का ये याद रखना है आप लोगों ने कि ह्वेनसांग जो है हर हर्षवर्धन के समयकाल के अंदर में आया था, शीलादित्य की उपाधि दी थी, प्रिंस ऑफ ट्रेवलर्स इसको कहा जाता है। नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर में टीचर और इसकी तरह उसने काम किया हुआ है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं फ्रेंड्स आप लोगों की, उसको हम लोग यहाँ पर में देखते रहेंगे आगे में। बाकी जो है हम लोगों ने इसको किया हुआ है। आगे में नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। आप लोगों को बताना है कि वर्ल्ड इनोवेशन जो है अवार्ड दिया गया अभी, world innovation award BRICS innovation forum के द्वारा। ये ब्रिक्स इनोवेशन फोरम जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों का रशिया में आयोजित किया गया था, ठीक है। ब्रिक्स इनोवेशन फोरम रशिया में आयोजित हुआ था, उसमें एक अवार्ड दिया गया वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड। तो वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड जो है आप लोगों का ये किसको दिया गया है, ठीक है। तो हिमांशी मैत्रीना, के सुमन रेड्डी, शांता थोतम, ठीक है जी, उषा कुमारी, इनमें से कोई नहीं। तो शांता थोटम को दिया गया है, शांता थोटम को, शांता थोटम, ये याद रखना है आप लोगों ने, शांता थोटम को वर्ल्ड इनोवेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है, शांता थोटम, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है। तेलंगाना की है ये, याद रखना है आप सभी लोगों ने, तेलंगाना, ठीक है, तेलंगाना की है। तेलंगाना के अंदर में जो है फ्रेंड्स आप लोगों का, आप लोगों को बता दूं कि तेलंगाना के अंदर में ये इनोवेशन जो है अधिकारी है यहाँ पर में, चीफ इनोवेशन ऑफिसर, पहली महिला चीफ इनोवेशन ऑफिसर है शांता थोटम। इनको दिया गया है ब्रिक्स इनोवेशन अवार्ड, मॉस्को में आयोजित हुआ था। एफटीआईआई पुणे के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? Film and television institute of India, Pune के अंदर में इसका हेडक्वार्टर है। किसके अध्यक्ष, किसको इसके अध्यक्ष के रूप में बनाया गया है? तो आर माधवन को बनाया गया, ये याद रखना है आप लोगों ने। आर माधवन ये वही है जो आपके थ्री इडियट्स मूवी के अंदर में जिन्होंने फरहान का रोल किया था। इन्हीं को जो है फ्रेंड्स थोड़े समय पहले आप लोगों का सिक्सटी नाइन्थ नेशनल फिल्म अवार्ड्स के अंदर में रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट नाम की जो उनका मूवी थी उसके अंदर में उनको जो है यहाँ पर में नॉमिनेशन मिला था उनको। ये जो मूवी थी इसको sixty ninth national film award के अंदर में बेस्ट फीचर फिल्म का प्राइज भी मिला हुआ है, रॉकेटरी द नाम्बी इफेक्ट। तब से ये न्यूज़ में आ गए थे, तो न्यूज़ में आ गए तो मिल गया उनको, आर माधवन को ये पद भी मिल गया। Ministry of information and broadcasting ने ये पद उनको दिया है, ठीक है, अध्यक्ष का, एफ टी I I के अध्यक्ष का। बहुत ही इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन है, एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है आप लोगों के। नाउ फ्रेंड्स, उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किस राज्य में उत्केला हवाई अड्डे का निर्माण उद्घाटन किया है? तो उत्केला, उत्कल नाम से ही आप लोगों का क्लियर हो जाता है, उत्कल जो है आप लोगों का हो जाएगा यहाँ पर में उड़ीसा, ठीक है, उड़ीसा। उत्केला हवाई अड्डे का उद्घाटन उड़ीसा के अंदर में किया है। हमारे उड्डयन मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य सिंधिया है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है, ज्योतिरादित्य सिंधिया। ओके, तो उत्केला एयरपोर्ट का उद्घाटन उन्होंने किया है उड़ीसा के अंदर में। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के। वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 के किस संस्करण का आयोजन खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय भारत सरकार द्वारा नई दिल्ली में आयोजित किया गया? ठीक है, नवंबर 2023 की न्यूज़ है आप लोगों की फ्रेंड्स। तो वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 का संस्करण, वर्ल्ड फूड, ठीक है, इंडिया, तो वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 का ये दूसरे नंबर का संस्करण था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। ये आयोजित आप लोगों का कहाँ पर में हुआ, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है प्रगति मैदान दिल्ली के अंदर में इसको आयोजित किया गया था। वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 प्रगति मैदान न्यू दिल्ली के अंदर में। इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में कभी भी पूछा जा सकता है आप लोगों से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। पुहर या कावेरी पट्टनम निम्नलिखित में से कौन से शासन, किस शासक का बंदरगाह वाला शहर था? तो ये पुहर या कावेरी पट्टनम जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखना है चोला राजाओं का जो है बंदरगाह वाला शहर था। मैं आप लोगों को एक बार इमेज के अंदर में भी दिखाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो इसको, ठीक है, ये यहाँ पर में है, ये तमिलनाडु के अंदर में आज यहाँ पर में कावेरी पट्टनम आप लोगों को दिखाई देगा, कावेरी पट्टनम, इसको, इसी को पुहर भी कहा जाता था पहले, पुहर चोल लोगों का बंदरगाह वाला शहर था। ये आप लोगों का एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है फ्रेंड्स, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। पुहर या कावेरी पट्टनम किसका बंदरगाह था? बंदर, बंदरगाह, ठीक है, पोर्ट सिटी, पोर्ट सिटी जिसको आप लोग बोल सकते हो, पोर्ट, तो चोल लोगों का था, ये याद रखना है आप लोगों ने, कावेरी पट्टनम या पुहर चोल लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं आप लोगों के। आपको बताना है कि global maritime India summit, global maritime का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? समुद्र से रिलेटेड, ठीक है, तो समुद्र से रिलेटेड एक समिट आयोजित की गई 2023 में, तो इसकी मेजबानी मुंबई में हुई थी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। तो global maritime India summit Mumbai में आयोजित थी आप लोगों की। करंट का क्वेश्चन है आप लोगों का, इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका। 2016 में, 2021 में दो बार पहले आयोजित हो चुका है, ये तीसरा संस्करण था ग्लोबल मैरीटाइम इंडिया समिट का, GMIS 2023 मुंबई में आयोजित हुआ था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे सभी के सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं। भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो ब्रैकिश वाटर या खारे पानी की सबसे बड़ी झील जो है आप लोगों की फ्रेंड्स, वो है आप लोगों की ठीक है, खारे पानी की सबसे बड़ी झील चिल्का झील है। लेकिन अगर आप लोगों से इनलैंड अंदरूनी पूछा जाता, इनलैंड, इनलैंड, ठीक है, इनलैंड बोला जाता तो सांबर होता आपका राजस्थान में, लेकिन पूरे भारत में बोला गया खारे पानी की झील तो चिल्का झील हो जाएंगी आप लोगों की, ब्रैकिश वाटर की, ठीक है, खारे पानी की सबसे बड़ी झील चिल्का झील है आप लोगों की, ठीक है। चलिए लाइक एंड शेयर करते रहेंगे फ्रेंड्स सभी लोग, जल्दी जल्दी से जितने भी लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैं। ओके, चिल्का झील कहाँ पर मैं, कौन से राज्य में है, ये आप लोग आंसर करेंगे, स्टेट बताएंगे कौन सा। अरे इस क्वेश्चन का हर एक ऑप्शन का आंसर आप लोग बताएंगे मुझे। वुलर झील कहाँ पर में है, स्टेट बताइए, वेम्बनाड झील और सांबर झील। देखिए चिल्का झील हमारे भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है, ठीक है। वुलर झील जो है वो फ्रेश वाटर लेक है, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है वुलर झील आप लोगों की, जम्मू कश्मीर में मिलेंगी आप लोगों को, ठीक है। वेम्बनाड झील सबसे लंबी, सबसे लंबी झील है, सबसे लंबी झील भारत की, सबसे लंबी, सबसे लंबी झील है आप लोगों की, ये केरला में मिलेंगी आप लोगों को, केरला में। और भारत की अंदरूनी भारत के अंदर में, भारत के समुद्र किनारे पर नहीं, अंदरूनी भारत के अंदर में आप लोगों की सांभर झील जो है ये है, और ये राजस्थान में मिलेंगे आपको, अंदरूनी भारत की, इनलैंड इंडिया में, ओके। और चिल्का झील जो है ये उड़ीसा में है, उड़ीसा में। हो गया आप लोगों का सिंपल। तो इस तरीके से आप लोगों को याद रखना था ये सारी की सारी चीजें, ठीक है। चलो, तो ये चिल्का झील आप लोग देख सकते हो फ्रेंड्स, आप लोगों को उड़ीसा के अंदर में मिलेगा। उड़ीसा के अंदर में यहाँ पर में ना एक पोर्ट है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, बस बहुत इंपॉर्टेंट है। पोर्ट यहाँ पर में एक है उड़ीसा के अंदर में, उसको पारादीप पोर्ट कहा जाता है, ये याद रखना आप लोगों ने, पारादीप पोर्ट, पारादीप, पारादीप पोर्ट, ठीक है। कहां पर में ये आपका उड़ीसा के अंदर में ही है, महानदी का जो डेल्टा है उससे बनता है पारादीप पोर्ट, ये भी याद रखेंगे। पारादीप पोर्ट उड़ीसा के अंदर में, सभी लोग हर एक बच्चा लिख देगा कमेंट बॉक्स में, हर एक बच्चा। देखो एक्टिविटी करोगे तभी जाकर आप लोगों को चीजें याद होंगी फ्रेंड्स, ठीक है। आप लोग अभी पढ़ रहे हो यहाँ पर, मैं पिछले बारह सालों से जो मैं लाखों बच्चों को पढ़ा चुका हूँ उनके एक्सपीरियंस के आधार पर बता रहा हूँ मैं आप लोगों को, जिस जिस बच्चे ने एक्टिविटी की है वही आगे बढ़ा है। अगर एक्टिविटी नहीं करोगे, जो बता रहा हूँ आप लोगों को, कितना भी बस देखते रहो देखते रहो देखते रहो, कुछ नहीं होने वाला है। तो एक्टिविटीज़ करनी है, एक्टिविटी, इसी वजह से मैं आप लोगों को बिल्कुल एकदम एनर्जेटिक तरीके से मोटिवेशन के साथ में आप लोगों को पढ़ाता हूँ, ताकि आप लोगों की एनर्जी बनी रहे यहाँ पर मैं, ठीक है। तो पारादीप पोर्ट जो है उड़ीसा के अंदर में हर कोई बच्चा लिख देगा कमेंट में, पारादीप पोर्ट। चलो आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आपको बताना है एंजल फॉल्स जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात, ठीक है, दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात, सबसे ऊंचा जलप्रपात है ये आप लोगों का, ठीक है, जलप्रपात, जलप्रपात, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है वो भी आप लोग कमेंट करके बता देना मुझे, ठीक है। जल्दी से ये बताइए आप लोग, एंजल फॉल्स जो कि दुनिया का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो कहां पर में, तो वेनेजुएला के अंदर में। वेनेजुएला जो है कौन से देश में पाया जाता है, तो कौन से कंटिनेंट में पाया जाता है, तो वेनेजुएला आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स, ठीक है।
आपके दक्षिणी अमेरिका में। दक्षिणी अमेरिका में यहाँ पर मैं आप देख सकते हो वेनेजुएला देश है, वहाँ पर में है एंजल फॉल्स, ठीक है, एंजल फॉल्स। ये है वेनेजुएला और ये है ब्राज़ील, ठीक है। तो वेनेजुएला और ब्राज़ील को देखकर ना, ठीक है, मन में कुछ कुछ होता है, और वो कुछ कुछ ये होता है कि भाई यहाँ पर मैं, मैं लिख दूँ आप लोगों के लिए कि ये यहाँ पर मैं लानोस जो है, यहाँ पर मैं घास के मैदान पाए जाते हैं, और ब्राज़ील के अंदर में कंपोज नाम के घास के मैदान पाए जाते हैं, ठीक है, कंपोज नाम के घास के मैदान आप लोगों के पाए जाते हैं, कंपोज। तो घास के मैदान ये दोनों के दोनों लानोस और कंपोज जो है आप लोगों के क्या है फ्रेंड्स, ये आप लोगों के, ठीक है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड है, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, ग्रासलैंड, ठीक है। तो वेनेजुएला में लानोस पाए जाते हैं, ब्राजील में कंपोज पाया जाता है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। और वेनेजुएला के अंदर में ही आप लोगों का दुनिया का सबसे ऊंचा जो है जलप्रपात है आप लोगों का, ओके। निम्नलिखित में से किसे 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की नायिका कहा जाता है? तो भारत में भारत की नायिका कहते हैं आप लोग, जल्दी से बताइए यहाँ पर भी जल्दी जल्दी से। चलिए, तो आप लोगों के देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आंसर आ गया है, 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन की जो नायिका है वो अरुणा आसफ अली को कहा जाता है, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का अरुणा आसफ अली, ठीक है। ब्राजील में कंपोज और वेनेजुएला में लानोस किसके उदाहरण है, ठीक है, जल्दी से बताइए आप सभी लोग। Revision is the key friend, जितना ज्यादा रिवीजन करोगे उतना ज्यादा फायदा होगा, ये याद रखना है आप लोगों ने। रिवीजन करते रहना है हर किसी ने, रिवीजन रिवीजन रिवीजन, जितना ज्यादा रिवीजन उतना ज्यादा फायदा। और फ्रेंड्स ये आप लोगों को पता है कि ये आप लोगों को इतना बार रिवाइज करवा रहा हूं मैं, और इवन रिवीजन बैच में तो हर जगह पे सब हमको चाहिए एक पॉइंट, और वहां पॉइंट मिल जाए तो हम लोग उसको कर रहे हैं यहाँ पर में। तो जो बच्चे भी अभी भी करना चाहते हैं, ठीक है, आज आप लोग रिवीजन जो बैच है उसको ज्वाइन कर सकते हो आप लोग, ठीक है। बहुत ही नॉमिनल आप लोगों का उसके अंदर में है, जो भी आप लोगों का वन फिफ्टी एट रुपीज़ तो उसका वो वही चला जाता है आप लोगों का, आ, जो उसका टैक्स और ये सारी चीज़ें आप लोगों की वही चली जाती है। तो आप लोग जो है फ्रेंड्स इसको इसका लाभ उठा सकते हो रिवीजन बैच का। आप लोगों को नीचे में नंबर दिया जा रहा है, उसके ऊपर मैं कॉल करके या व्हाट्सएप करके आप लोग जानकारी हासिल कर सकते हो उससे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बताऊं आप लोगों को कि ब्राजील में कंपोज, ठीक है, वेनेजुएला में लानोस क्या है, तो ये आप लोगों के ट्रॉपिकल ग्रासलैंड की एग्जाम्पल है, ठीक है। सिंपल, कितना बढ़िया तरीके से आप लोगों ने 80% लोगों ने आंसर किया है। इसको 100% तक लेकर जाना है हम लोगों ने एक दिन कि भाई हर एक बच्चा जो है इसका आंसर कर पाए, ओके। चलिए, तो आप लोगों का नॉलेज बेस ऐसे ही बढ़ता रहेगा फ्रेंड्स अगर आप लोग अच्छे से मेहनत करोगे तो।
वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था स्वदेशी आंदोलन को? तो देखिए 1905 में बंगाल का विभाजन हुआ। बंगाल का विभाजन के बाद में स्वदेशी आंदोलन स्टार्ट होता है। तो स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन के बाद शुरू हुआ। स्वदेशी आंदोलन को भारत के अलग अलग इलाकों में अलग अलग नाम से जानते थे। वंदे मातरम आंदोलन उसको आंध्रा के इलाके में कहा जाता था। ठीक है, स्वदेशी आंदोलन को भारत वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता था, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं। ठीक है, तो ये आप लोगों का क्वेश्चन आप लोगों का हो गया, B is the correct answer. Next point की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोगों के फ्रेंड्स। ठीक है, वंदे मातरम आंदोलन आप लोगों का आंध्र प्रदेश के अंदर में कहा जाता था इसी को, ठीक है, स्वदेशी आंदोलन को आप लोगों के। दो अंतर्राष्ट्रीय, निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की दो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं? ठीक है, इसके पास में दो अंतर्राष्ट्रीय सीमाएं हैं, दो है, दो ही है, तीन नहीं, दो। जल्दी से बता देंगे आप सभी लोग इसका आंसर क्या होगा आप लोगों का। चलिए बत्तीस सौ के करीब करीब लोग हमारे साथ में जुड़ चुके हैं, तो ऐसे ही आप लोग लाइक एंड शेयर करते रहेंगे सभी लोग, तो मज़ा भी आएंगे फ्रेंड्स पढ़ाने में और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को रिवीजन करवाने में जो है मोटिवेशन मिलता रहेगा। तो देखिए आप लोगों को बता दूं कि त्रिपुरा जो है वो केवल, त्रिपुरा केवल बांग्लादेश के साथ में करता है, केवल बांग्लादेश के साथ में, बांग्लादेश के साथ में, ठीक है। उसके बाद में मिजोरम जो है फ्रेंड्स ये दो राज्यों के साथ में करता है, दो देशों के साथ में करता है, बांग्ला, बांग्लादेश प्लस म्यांमार, म्यांमार, ओके। मेघालय जो है केवल बांग्लादेश के साथ, केवल, केवल बांग्लादेश, बांग्लादेश के साथ में। वही पश्चिम बंगाल की बात करूं आप लोगों से फ्रेंड्स, तो आप लोग देखोगे यहाँ पर मैं पश्चिम बंगाल जो है अलग अलग राज्यों के साथ में अपनी सीमा जो है वो साझा करता है। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, एक तो बांग्लादेश के साथ में करता है यहाँ पर मैं, ठीक है, ऊपर से यहाँ पर मैं नेपाल के साथ में करता है और भूटान के साथ में, मतलब तीन राज्यों के साथ में करता है पश्चिम बंगाल। इसी वजह से पश्चिम बंगाल यहाँ पर मैं आंसर नहीं हो सकता था आप लोगों का। ये करता है बांग्लादेश के साथ में, भूटान के साथ में और नेपाल के साथ में, ठीक है। सिर्फ मिजोरम ऐसा है जो दो देशों, दो देशों के साथ में करता है। वही मेघालय की बात करूं तो मेघालय देखो आप लोग यहाँ पर मैं, मेघालय, क्योंकि देखो यहाँ पर मैं मैप के थ्रू आप लोगों को देखना क्यों जरूरी है, क्योंकि जब आप लोग बार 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 मैप से करोगे ना तो आप लोगों को ज्यादा लंबे समय तक चीजें याद रहेंगी। मेघालय जो है आसाम के साथ में बॉर्डर शेयर करता है अपनी और बांग्लादेश के साथ में, बस इतनी सी बात है उसकी, और किसी के साथ में नहीं करता मेघालय। गारो, खासी और जयंतिया ये तीन पहाड़ियां जो है मेघालय, पहाड़ी श्रृंखला है मेघालय के अंदर में है। और मेघालय का जो पठार है, ये मेघालय का पठार, ये किसका, किसका एक्सटेंशन है? ये जो दक्कन का पठार है ना आप लोगों का, दक्कन का पठार, उसी का एक्सटेंशन है ये मेघालय का पठार, उसी का एक भाग है वो, टूटा हुआ भाग, उधर में आप बोल सकते हो कि उसी का भाग है, दक्कन के पठार का ही भाग है मेघालय का पठार आपका। बीएसईबी मोबाइल ऐप किसने लॉन्च किया? बीएसईबी मोबाइल ऐप जो है फ्रेंड्स आप लोगों ने इसको देखा हुआ है। बीएसईबी मोबाइल ऐप जो है आने से काफ़ी सहूलियत हो जाएगी जो स्कूली बच्चे हैं उन लोगों को। तो आपका स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड जो है, बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड, इसने इसको किया है बच्चों और टीचर दोनों के लिए, स्टूडेंट्स और टीचर्स दोनों के लिए बीएसईबी ऐप, ठीक है, बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने। प्ले स्टोर पे कुछ इस प्रकार से दिखता है ये ऐप, बीएसईबी इंफॉर्मेशन ऐप आप लोगों का, बीएसईबी इंफॉर्मेशन ऐप के नाम से है ये, बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड ने इसको लॉन्च किया है, ठीक है।
टीचर और स्टूडेंट दोनों के लिए। इस वर्ष की गणतंत्र दिवस परेड में निम्नलिखित में से किस राज्य की झांकी झांकी को शीर्ष पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कौन सा राज्य है जिसकी झांकी शीर्ष पुरस्कार से सम्मानित हुई है इस साल? तो आप लोगों का आंसर क्या हो जाएगा? ठीक है, गणतंत्र दिवस परेड मतलब 26 जनवरी 26 जनवरी को परेड जो निकाली जाती है, उत्तराखंड राज्य की मानस खंड जो था उसको मिला है सर्वश्रेष्ठ इसका पुरस्कार। ठीक है, तो आंसर इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर, ठीक है, आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मानस खंड। ये देख सकते हो आप लोग फ्रेंड्स, इस प्रकार से कुछ ये दिखाई देता है आप लोगों का मानस खंड, ये याद रखना है आप लोगों ने, उत्तराखंड। ओके, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों का उत्तराखंड का मानस खंड को पहला पुरस्कार मिला है, दूसरा किसको मिला है तो महाराष्ट्र को मिला है, और तीसरा मिला है उत्तर प्रदेश को। ठीक है, और वही अगर हम लोग बात करें कोई डिपार्टमेंट या मंत्रालय वाला जो एक कैटेगरी है, डिपार्टमेंट या मंत्रालय मिलाकर दिया जाता है किसी भी अच्छे में, तो ई एम आर एस जो एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स होती है उनकी झांकी निकली थी, उसको बेस्ट टैब्लू या बेस्ट झांकी का, सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार मिला है मंत्रालय या डिपार्टमेंट वाली कैटेगरी के अंदर में। राज्यों की कैटेगरी में उत्तराखंड को पहला पुरस्कार मिला है। कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली भाषाओं को संविधान में किस संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? ठीक है, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। तो देखिए हम लोगों ने देखा कि आपको आपकी जो भाषाएं है फ्रेंड्स, जो आधिकारिक भाषा है आप लोगों की, वो आठवीं अनुसूची के अंदर में शामिल है। एट्थ जो शेड्यूल है संविधान का उसमें पहले चौदह थी, अब बाईस हो चुकी है, तो कई सारी भाषाओं को जोड़ा गया है। सबसे पहली जो भाषा जोड़ी गई थी पंद्रहवें नंबर पे वो सिंधी भाषा थी इक्कीसवें संविधान संशोधन के जरिए। ओके, तो सेवेंटी फर्स्ट नंबर का जो संविधान संशोधन है आप लोगों का, इसके जरिए कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषाओं को जोड़ा गया था। तो प्लीज इसको थोड़ा सा याद रखेंगे आप लोग, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली 1992 में इकहत्तरवें संविधान संशोधन से जोड़ी गई। वही मैं मैथिली, संथली, बोडो, डोगरी की बात करूँ, स्पेशली मैथिली आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो मैथिली भाषा ninety second constitutional amendment act के जरिए 2003 के अंदर में जोड़ी गई थी, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों का। निम्नलिखित में से कौन एक उष्णकटिबंधीय मरुस्थल है? ये भी एक क्वेश्चन आप लोगों का है, उष्णकटिबंधीय मरुस्थल आप लोगों का। उष्णकटिबंधीय मरुस्थल का मतलब होता है फ्रेंड्स आप लोगों का जो ट्रॉपिकल जोन में आता हो, ट्रॉपिकल जोन। ये आपका इक्वेटर है, जीरो डिग्री वाली लाइन, यहाँ पर मैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, तो दोनों के बीच में आता है। आप मुझे हर एक जो है मरुस्थल जो है उसका देश का नाम भी बताएंगे आप लोग, हर एक मरुस्थल है यहाँ पर मैं उसके देश का नाम भी बताते जाओ सभी लोग जल्दी जल्दी से, जितने भी मरुस्थल है उनके देश का नाम भी बताते जाएंगे यहाँ पर मैं सभी के सभी लोग। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप लोगों का ये, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इस, इस क्वेश्चन को आप लोगों ने पूरा अच्छे से देखना है, मैं पूरा का पूरा आप लोगों को यहाँ पर मैं अच्छे से एक्सप्लेन करता हूँ इसको, ठीक है। तो प्लीज इस इस पर्टिकुलर पॉइंट को जो है याद रखना है आप सभी लोगों ने। निम्नलिखित में से कौन सा एक उष्णकटिबंधीय मरुस्थल है आप लोगों का? तो अटाकामा, कालाहारी, गोबी। तो अटाकामा जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, अटाकामा आप लोगों को मिलेगा दक्षिण अमेरिका के अंदर में, साउथ अमेरिका के अंदर में, साउथ अमेरिका, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, साउथ अमेरिका के अंदर में अटाकामा डेजर्ट दुनिया का सबसे जो है आप लोगों का दुनिया का सबसे, ठीक है, दुनिया का सबसे शुष्क, सबसे जो है गर्म रेगिस्तान ये है आप लोगों का, दुनिया का सबसे गर्म रेगिस्तान। उसके बाद में जो है दुनिया का सबसे गर्म नहीं, सबसे सूखा रेगिस्तान, सबसे शुष्क कालाहारी डेजर्ट जो है फ्रेंड्स ये अफ्रीका महाद्वीप में आपको मिलेगा, अफ्रीका के अंदर में। और गोबी जो है ये एशिया में मिलेगा आपको, एशिया में, ठीक है। तो आप लोगों को मैप के थ्रू अगर मैं यहाँ पर मैं दिखाऊँ आप लोगों को इस पर्टिकुलर इसके अंदर में, ठीक है, तो ध्यान से देखेंगे आप सभी लोग, यहाँ आपका, ठीक है, इस यहाँ पर मैं इस तरीके से देखिए आप लोग, यहाँ पर मैं, ओके, इसमें तो ये कालाहारी जो है फ्रेंड्स आप लोगों का, कालाहारी डेजर्ट जो है आपका, ये आता है आप लोगों का ट्रॉपिकल जोन के अंदर में ही, ठीक है, दोनों दोनों ट्रॉपिक्स के बीच में कालाहारी, आटाकामा डेजर्ट, ये दोनों के दोनों क्या है, कालाहारी और आटाकामा, ये आप लोगों के, ठीक है, ये दोनों के दोनों आप लोगों के ट्रॉपिकल जो है फॉरेस्ट है, ये याद रखना है आप, ट्रॉपिकल डेजर्ट है आप लोगों के, ट्रॉपिकल डेजर्ट, उष्णकटिबंधीय मैदान आप लोगों के रेगिस्तान। वही अगर मैं बात करूं गोबी, टाकला मकान, ये सब आप लोगों के ठंडे रेगिस्तान है, शीतोष्ण जोन के अंदर में आते हैं आप लोगों के। शीतोष्ण, शीतोष्ण का मतलब क्या होता है आप लोगों का, ठीक है, टेम्परेट, जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर में या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के नीचे में आप लोगों के यहाँ पर में है, ठीक है, शीतोष्ण आते हैं। तो गोबी डेजर्ट आपको मंगोलिया और चाइना में मिलेगा। वही टकला मकान कहाँ मिलेगा आपको, टकला मकान, टकला मकान चाइना में है पूरी तरह से, और Gobi desert Mongolia plus China के अंदर में है, मंगोलिया और चाइना के अंदर में, ये भी आप लोगों का इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सहारा डेजर्ट जो है फ्रेंड्स आपको पता ही है अफ्रीका के अंदर में आपका। चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, तो आटाकामा डेजर्ट जो है आप लोगों का शुष्क क्षेत्र के अंदर में आता है, ये याद रखना आप सभी लोगों ने। Now Bihar state sports authority और बिहार के साइकिलिंग एसोसिएशन के सहयोग से गंगा के पथ पर खेलो इंडिया महिला रोड साइकिलिंग लीग में 28 अंक के साथ में कौन सा राज्य जो है चैंपियन बना? भाई साइकिलिंग के मामले में ना बिहार को कोई नहीं हरा सकता, ठीक है। यहाँ पर मैं आप लोगों का, आपको पता है कि लड़का जो है बिहार में जब बड़ा होता है, सत्रह अठारह साल का होता है, तो साइकिल से वो चक्कर मारता रहता है, बस वो पूरी उसकी प्रैक्टिस हो गई होती है, ठीक है, बार बार गली में से चक्कर मार रहा है यहाँ पर मैं लड़का, साइकिलिंग करते करते ना एकदम एक्सपर्ट हो जाते हैं। आजकल तो लड़कियां भी एक्सपर्ट हो गई है महिला रोड साइकिलिंग के अंदर में। फ्रेंड्स आप लोगों को बता दूं कि पूरी की पूरी महिलाएं ही आगे रही है आपकी। आपको बताना चाहूँगा कि 24 किलोमीटर की जूनियर कैटेगरी के अंदर में अमृता, बिहार की जो अमृता है उसने गोल्ड मेडल जीता है, ओके, अमृता ने। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स सृष्टि कुमारी, सिया कुमारी, ठीक है, और सुप्रिया, इन तीनों ने जो है 16 किलोमीटर में तो क्लीन स्वीप कर दिया। सृष्टि ने गोल्ड जीता, सिया ने सिल्वर जीता और सुप्रिया ने ब्रॉन्ज जीता। तो मतलब तीनों के तीनों मेडल 16 किलोमीटर में बिहार ने जीत लिए और इस तरह से 28 अंकों के साथ में सबसे टॉप पर बिहार रहा। तो खेलो इंडिया जोनल, जो ईस्ट जोन की जो जोनल वुमेन साइकिलिंग लीग हुई थी साइकिल चलाने वाली, उसके अंदर में महिलाओं ने ही, मतलब बेसिकली महिलाओं की थी तो महिला ही बाजी मारेंगी, उसमें पुरुष तो मारेगा नहीं, लेकिन महिलाओं के अंदर कैटेगरी के अंदर में बिहार ने इसके अंदर में ये किया है। बिहार में ही आयोजित हुआ था, पटना में ही है, ठीक है। तो बिहार टॉप पर रहा, ये याद रखना है आप लोगों ने। तो 24 किलोमीटर वाली कैटेगरी के अंदर में अमृता जो है उसने उसने गोल्ड जीता है और 16 किलोमीटर वाली के अंदर में तीनों गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज बिहार को ही मिले हैं।
ठीक है। निम्न में से कौन सा हवाई अड्डा भारत में रीडिंग लाउंज वाला पहला हवाई अड्डा बन गया है? रीडिंग लाउंज वहां पर में बनाया गया है। और मैं आप लोगों से चाहूंगा कि आप लोग सारे के सारे जो जितने भी आप लोगों के यहाँ पर में हवाई अड्डे हैं उन सारे के सारे हवाई अड्डों के नाम भी आप लोग मुझे बताओगे यहाँ पर में, मतलब नाम इन द सेंस कौन से शहर शहर में है उनके शहरों के नाम बताओगे। तो लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है फ्रेंड्स वहां पर में रीडिंग लाउंज बनाया गया है, ये बनारस में, वाराणसी के अंदर में आप लोगों का, वाराणसी, वाराणसी के अंदर में है, ठीक है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट आप लोगों को मिलेगा फ्रेंड्स कलकत्ता के अंदर में, कलकत्ता में, ठीक है, कलकत्ता में मिलेगा आप लोगों को। चेन्नई वाला तो चेन्नई में ही है। गुरु रामदास जी, ठीक है, ये आप लोगों को मिलेगा अमृतसर में, अमृतसर। एक याद करो आप लोगों को फ्रेंड्स, कल जब मैं क्लास के अंदर में आप लोगों को बता रहा था, मैंने हिस्ट्री का एक पॉइंट बताया था, कोई बता सकता है मुझे? कल जब आप लोगों को बता रहा था ये वाला पॉइंट मैंने, तो गुरु रामदास जी के बारे में अकबर से रिलेटेड एक पॉइंट बताया था, कोई बता सकता है? जितने भी बच्चे थे क्लास के अंदर में सारे के सारे बच्चे जल्दी जल्दी से बता देंगे क्या वो पॉइंट था, ताकि आप लोगों को याद रहे गुरु रामदास जी से रिलेटेड। वेरी गुड, ठीक है, मुमताज ने लिख दिया है, काफी सारे लोग लिख रहे हैं यहाँ पर मैं 500 बीघा जमीन, वेरी गुड। तो अकबर ने गुरु रामदास जी को 500 बीघा जमीन दी थी, 500 बीघा जमीन गिफ्ट में, 500 बीघा जमीन जो है वो गिफ्ट में दी थी गुरु रामदास जी को। चौथे नंबर के सिख गुरु है, तो वही जगह पे अमृतसर बना है, तो उन्हीं के नाम पर गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम रखा गया है, क्योंकि अकबर ने इन्हीं को दिया था 500 बीघा जमीन गिफ्ट में अमृतसर में, ठीक है। तो अकबर अकबर ने कौन से सिख गुरु को 500 बीघा जमीन गिफ्ट में दी थी, ये याद रखना है आप लोगों ने, गुरु रामदास जी को। गुरु रामदास जी चौथे नंबर के सिख गुरु थे, फोर्थ नंबर के, फोर्थ नंबर के सिख गुरु थे, ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग। Now friend, राष्ट्रीय वोटर दिवस कब मनाया जाता है? ये आप लोगों का क्वेश्चन जो है कहाँ पूछा गया? पॉलिटी के अंदर में, नाइन टेंथ में, नाइन टेंथ के पॉलिटी के अंदर में पूछा गया, मेन पेपर में, मेन पेपर के अंदर में, ठीक है। पी फोर्टीन नाम का था आप लोगों का राष्ट्रीय वोटर दिवस, national voters day. National voters day जो है फ्रेंड्स आपको याद रखना है, ये मनाया जाता है 25 जनवरी को, क्योंकि ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 1950 को इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का गठन किया गया था। Election commission of India, election commission of India का आर्टिकल आप लोग मुझे बताओगे जल्दी से, आर्टिकल क्या है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल? सभी लोग जल्दी जल्दी से बता देंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल क्या है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है फ्रेंड्स इसका आर्टिकल है 324, ठीक है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। आर्टिकल नंबर 324 में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में दिया गया है। चौबीस, पच्चीस जनवरी जो है फ्रेंड्स आप लोगों का इलेक्शन कम, इलेक्शन कमीशन राष्ट्रीय वोटर दिवस मनाता है। अब मुंह से सिर्फ 24 निकल गया ना, सिर्फ उस, उस बात के लिए मैं आप लोगों को ये बता देना चाहूंगा कि भाई आप लोगों का जो है नेशनल, ठीक है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे भी मनाया जाता है, गर्ल चाइल्ड डे, ठीक है, गर्ल चाइल्ड डे मनाया जाता है आप लोगों का, ठीक है, चौबीस, ट्वेंटी फोर्थ जनवरी को आप लोगों का हर साल।
भाई गलती होगी कहीं से भी, किसी चीज से भी, एक एक चीज से। मैं क्योंकि आप लोगों को बताता हूँ, इसका सीक्रेट एक ही है, रिवीजन। जितना ज्यादा रिवीजन करोगे उतना ज्यादा आप लोगों का हर पॉइंट के ऊपर में आप लोग बोल सकते हो फिर। और मैं आपको बता रहा हूँ, मैं जो है जब मूड में होता हूँ ना पढ़ाने के, तो फिर तो फिर कितना भी पढ़ा सकता हूँ, बस चाहिए कि बच्चे कितना अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, कितना बढ़िया तरीके से कर रहे हैं यहाँ पर मैं, तो फिर फिर मजा आ जाता है करने में आप लोगों को, पढ़ाने में आप लोगों को। तो girl child day, national girl child day आप लोगों का मनाया जाता है चौबीस जनवरी को। ये भी क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम के अंदर में पूछा जा सकता है, तो इसको भी आप लोगों को याद रख लेना आप लोग, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स, विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति किसके तट पर पाई जाती है? ग्रेट डिवाइडिंग रेंज भी कहा जाता है उसको, ठीक है। प्रवाल भित्ति, कोरल रीफ, कोरल जो है आप लोगों के एनिमल में पाए जाने वाले छोटे छोटे से पॉलिप्स है, एनिमल्स है, ठीक है। सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति, ये क्या होता है कि पॉलिप्स एक दूसरे के ऊपर में आकर मर जाते हैं यहाँ पर में, ठीक है, उनकी हड्डियां यहाँ पर में, अस्थियां जो है यहाँ पर में बस जाती है, तो हजारों सालों के बाद में क्या होता है, यहाँ पर में पूरा का पूरा एक पहाड़ टाइप का बन जाता है। तो सबसे बड़ी कोरल रीफ आप लोगों को, सबसे बड़ी सबसे लंबी कोरल रीफ ऑस्ट्रेलिया में मिलेंगी, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज के नाम से भी उसको जाना जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर में आप देख सकते हो, ये इधर साइड में आप लोगों को मिलेंगी, ये यहाँ पर में ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट डिवाइडिंग रेंज आप लोगों का, ठीक है। सबसे बड़ी कोरल रीफ यहाँ यहीं पर है आप लोगों की, coral reef, great barrier reef के नाम से भी उसको जानते हैं आप लोग, ग्रेट बैरियर रीफ के नाम से भी जानते हैं, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज के नाम से भी जाना जाता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर में। तो ग्रेट बैरियर रीफ बोलो, ग्रेट डिवाइडिंग रेंज बोलो, ठीक है, एक ही बात है। तो great barrier reef, great dividing range, या फिर सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कोरल रीफ सबसे बड़ी ऑस्ट्रेलिया के अंदर में, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र महासभा की अध्यक्ष बनने वाली पहली महिला कौन थी? संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशन का गठन कब किया गया था? ये किया गया था आप लोगों का फ्रेंड ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को, ठीक है, अक्टूबर को, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को किया गया था, ठीक है जी। उसके बाद में जो है फ्रेंड्स आप लोगों का इसकी जो एक महासभा होती है, जनरल असेंबली जिसको बोलते हैं, ठीक है, जनरल असेंबली, हर साल कोई ना कोई वहां पर में देश का प्रतिनिधि अध्यक्ष बनता है। तो पूरे दुनिया में पहली बार कोई महिला अध्यक्ष बनी थी, वो हमारे भारत की विजय लक्ष्मी पंडित थी। विजय लक्ष्मी पंडित के बारे में आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि ये पंडित जवाहरलाल नेहरू की बहन है। राजकुमारी अमृत कौर भारत की पहली महिला फर्स्ट वुमेन मिनिस्टर बनी थी आजाद भारत की। कौन सा मंत्रालय इनको दिया गया था जल्दी से कमेंट करके बताएंगे, आपको बार बार रिवाइज करवा चुका हूं मैं, याद रखना है आप लोगों ने, ये अध्यक्ष बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नौवीं अनुसूची के तहत, नौवीं अनुसूची जो है आप लोगों का, ठीक है, नौवीं अनुसूची को शामिल किया गया था भारतीय संविधान में किस संवैधानिक संशोधन के तहत नौवीं अनुसूची को शामिल किया गया था? चौहत्तरवें संविधान संशोधन के जरिए, सातवां, पच्चीसवां या पहला? तो आपको बताना चाहूंगा फ्रेंड्स कि हमारे भारत के अंदर में ओरिजिनली, ओरिजिनली, ठीक है, ओरिजिनली कितनी कितनी अनुसूचियां थी? आठ थी, आठ अनुसूचियां थी, अनुसूची, ठीक है, थी हमारे भारत में। एक नौवें नंबर की हम लोगों ने पहले ही संविधान संशोधन के जरिए जोड़ दिया, फर्स्ट, फर्स्ट, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए हम लोगों ने जोड़ा था, ओके, 1951 के अंदर में। तो पहले ही संविधान संशोधन के जरिए जोड़ दिया। अब हमारे देश के अंदर में टोटल कितनी है? अब हमारे देश के अंदर में टोटल जो है आपकी पच्चीस बारह संविधान, बारह संविधान की अनुसूचियां है और 25 पार्ट है। एग्जाम देने जाना चाहिए फरहीन, फरहीन शेख, आपको बिल्कुल एनआईओएस आपने किया है। आप देखिए, आप एग्जाम देने तो जाइए, आगे में देखते हैं फिर क्या उसके अंदर में होता है, आपको क्या किया जाता है, ठीक है। नाउ फ्रेंड्स, ये आप लोगों की पूरी की पूरी लिस्ट है। मैं आपको बता दूं कि दानिश शेख जो टेलीग्राम ग्रुप है उसके ऊपर में आप लोगों को मिल जाएगा D A N I S H S H E I K H, उस टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर में, या फिर Teaching Pariksha ऐप पर आप लोगों का ऑलरेडी इंस्टॉल आपको अपडेट किया ही जाता है। रिवीजन बैच के अंदर में भी सारी पीडीएफ डाली डाल दी जाती है, तो वहाँ से भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है, वहाँ से आप लोग कर सकते हो या उसकी टेस्ट दे सकते हो सारा का सारा आप लोगों का, ठीक है। किस घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन और खिलाफत आंदोलन जो है समाप्त कर दिया था, ठीक है, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट जो चल रहा था भारत के अंदर में, उसको खत्म कर दिया था। तो वो खत्म किया था गांधी जी ने चौरी चौरा कांड के कारण। चौरी चौरा इंसिडेंट जो है वो हुआ था फ्रेंड्स आप लोगों का 4 फरवरी 1922 में यूपी के अंदर में। तो इस घटना के कारण गांधी जी ने इसको बंद कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं हम लोगों के। चौरी चौरा नाम की जगह उत्तर प्रदेश में मिलेंगी आपको, ये याद रखना है। नाउ फ्रेंड्स, ओयाशियो कर, ये ये क्वेश्चन का आंसर सभी लोग करके बताएंगे जल्दी से। इस क्वेश्चन का आंसर पोल के थ्रू सभी लोग करेंगे, हर एक बच्चा। उनतीस सौ उनसठ लाइक्स अब जाकर हुए आप लोगों के। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोगों का जो है ना, हर कोई बच्चा जो है अपना अपना रिस्पॉन्स देता रहे तो पढ़ाने में भी मजा आएंगी, सभी के सभी बच्चे, हर एक बच्चा जहां जहां शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी करते रहेंगे सभी लोग। देखिए अगर मैं बात करूं यहां पर मैं फ्रेंड्स आप लोगों का ओयाशियो करंट की, तो ओयाशियो करंट आप लोगों का ये बोल रहा है कि वार्म ओशियन करंट है, गर्म है बोल रहा है, ये गर्म है, और ये नॉर्थ पैसिफिक ओशियन के अंदर में, वेस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक ओशियन के अंदर में मिलता है आप लोगों को। पहली बात तो ओयाशियो करंट जो है फ्रेंड्स, ये आपका वार्म नहीं है, कोल्ड है, कोल्ड है, ठंडी है धारा ये। अगुलहास करंट जो है आप लोगों की गर्म धारा है, अगुलहास करंट गर्म धारा है और इंडियन ओशियन के अंदर में मिलती है। तो आप लोगों का पहला वाला जो है वो गलत है, ठीक है, दूसरा वाला सही है, पहला वाला गलत है, दूसरा वाला सही है। तो आंसर जो है फ्रेंड्स आप लोगों का अलग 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 आंसर आ रहे हैं यहाँ पर में। उनतीस प्रतिशत लोगों ने ए लगाया है, उनतीस प्रतिशत लोगों ने बी लगाया है, अट्ठाईस प्रतिशत लोगों ने सी लगाया है, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत लोगों ने डी लगाया है। मतलब कुछ भी लगा दो, अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो अस्सी नब्बे पूरे सौ, है ना। तो भाई ओयाशियो करंट आप लोगों का जो है वो कोल्ड करंट है, गलत है आप लोगों का, ये जापान के पास में है, और दूसरा वाला सही है आपसे, लेकिन गलत वाला ही तो पूछा है, इनकरेक्ट, तो आंसर ए होगा ना, आंसर आपसे गलत वाला पूछा है, तो गलत वाला तो ए है, तो गलत वाला पूछा है ना आप लोगों से, इनकरेक्ट पूछा है तो, तो इनकरेक्ट का आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए अब मुझे आप लोग बताएंगे यहाँ पर मैं जो जो मैं आप लोगों से पूछ रहा हूँ इसका आंसर तो आपका ऑप्शन नंबर ए हो गया, क्योंकि इनकरेक्ट पूछा था आप लोगों से, गलत वाला हम लोग सही लगा दिए। एग्जाम में भी वही होता है ना एक्चुअली में, इसी वजह से आप लोगों को प्रैक्टिस करने की जरूरत है, ठीक है। जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा अच्छे से याद रहेगा। ये देखिए जापान के तट पर दो है आप लोगों की, ये कुरोशियो, ये ओयाशियो। ओयाशियो को जो है ना फ्रेंड्स कुराइल करंट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। दूसरे पेन से लिखते हैं क्योंकि इसमें जूम हम लोग कर पाएंगे फिर इसमें, ठीक है, थोड़ा सा जस्ट अ सेकेंड, ठीक है। इसको आप लोग कुराइल करंट के नाम से भी जानते हो, कुराइल। ये ठंडी धारा है आप लोगों की ओयाशियो, कोल्ड करंट है, कोल्ड है, कुराइल के नाम से भी इसको जाना जाता है। ओयाशियो और कुराइल एक ही बात है, जापान के तट पर है नॉर्थ वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में। कुरोशियो जो है ये गर्म धारा है आप लोगों की, ठीक है। तो ये आप लोगों का हो गया। उसके अलावा यहां आप देख सकते हो अगुलहास करंट हिंद महासागर में है, गर्म धारा है। तो अब आप लोगों को हमेशा याद रखना है ओयाशियो या कुराइल कोल्ड करंट है। सभी लोग लिखेंगे कमेंट में, एक्टिविटी करनी है आप लोगों ने, हर एक बच्चा लिखेगा, ठीक है, हर एक बच्चा लिखेगा ओयाशियो करंट या कुराइल करंट जो है आप लोगों की कैसी धारा है आप लोगों की, ठंडी धारा है और प्रशांत महासागर के अंदर में, पैसिफिक ओशन में, ठीक है। तो आंसर ओयाशियो कोल्ड, ये आप लोग याद रखोगे, Oyashio Kuril cold, okay. Kuroshio current जो है आप लोगों का वार्म करंट है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। उसके बाद में अगर मैं बात करूं आप लोगों से अगुलहास करंट, ठीक है, अगुलहास करंट जो है आप लोगों का हिंद महासागर के अंदर में, हिंद महासागर के अंदर में, और ये आप लोगों का क्या है, गर्म धारा है आप लोगों की, गर्म जल धारा है, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है, गर्म जल धारा। इसके अलावा गल्फ, लेब्राडोर और कैनरी, ये भी याद रखना है आप सभी लोगों ने फ्रेंड्स, कौन कौन सी है ये आप लोगों को ऑलरेडी करवाया हुआ है, मैंने कल भी पूरी प्रैक्टिस करवाई थी। एक बार मैं चाहूंगा कि आप लोग लिखे कौन सी वाली गर्म धारा है, कौन सी वाली ठंडी जल धारा है, एक बार लिख लेंगे इसको भी आप लोग। लेब्राडोर ठंडी है, ठीक है, कैनरी ठंडी है, गल्फ स्ट्रीम गर्म है, गल्फ स्ट्रीम गर्म है आप लोगों का, ओके। ये ये प्लीज ये आप लोग तीन को याद रखना है आप सभी लोगों ने। ब्राजील का तो ऑलरेडी आप लोगों को याद है ही, ब्राजील मतलब गर्म, ठीक है, जहां भी ब्राजील आ जाए गर्म आप लोगों का, ठीक है। चलिए आपको बताना है तबाकत नासिरी की रचना किसने की है। यहीं पर इसी इसी में उन्होंने बताया है कि बिहार का नाम बिहार क्यों पड़ा है करके, इसमें उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया है, बिहार का नाम बिहार क्यों पड़ा। विहार से बुद्धि, बुद्धिस्ट विहार हुआ करते थे, उसका जो है रूपांतरित रूप आपका बिहार, बिहार से बिहार पड़ा है आपका। मिन्हाज सिराज जो है उन्होंने तबाकत नासिरी लिखी है, इसी में उन्होंने कहा है कि रजिया जो है अपने भाइयों से ज़्यादा काबिल थी, लेकिन फिर भी एक महिला होने के कारण वो शासिका नहीं बन सकती थी। तो रजिया अपने भाइयों से ज़्यादा काबिल थी, ये किसमें, किसने कहा है? मिनहाज सिराज ने तबाकत नासिरी के अंदर में ही कहा है। ओके, ये भी याद रखेंगे आप सभी लोग, इंपॉर्टेंट पॉइंट एग्जाम के अंदर में आप लोगों से पूछ सकते हैं, तो be ready for this question as well. तो answer is option number C, Tabaqat Nasiri. Bihar का नाम बिहार क्यों पड़ा उस, उसके बारे में भी उन्होंने यहीं पे बताया है, ठीक है। BPSC सर्वर एरर के कारण मेरे एडमिट कार्ड पर दूसरे का फोटो शो हो रहा है। रुखसाना परवीन जी, वो आप एक बार मेल कर दीजिए BPSC वालों को कि इस तरीके से हो रहा है करके, वो शायद कुछ कर देंगे आपको, ठीक है। सर एक्ट्स का क्वेश्चन के फॉर्म में का, सबका करवा दीजिए। एक्ट्स का क्यूएस के फॉर्म में, एक्ट्स को क्वेश्चन के फॉर्म में करवा दीजिए एक्ट्स को, ठीक है, वो मैं करवा दूंगा एक्ट्स को, ठीक है। मिनाज सिराज तबाकत नासिरी इन्होंने पुस्तक लिखी है, ये याद रखना है फारसी भाषा में। ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक है, आज आपको सुबह वाले लेक्चर के अंदर में मैंने बोला था कि ब्लू वाटर पॉलिसी, नीले पानी की नीति या शांत जल की नीति भी इसको कहा जाता है, इसको कार्टेज सिस्टम भी बोलते हैं फ्रेंड्स आप लोग। तो इसको किसने लागू किया था? इसको लागू किया था फ्रेंड्स आपका फर्स्ट पुर्तगाली जो गवर्नर था, फर्स्ट, ठीक है, पोर्तुगीज, पोर्तुगीज जो गवर्नर था आप लोगों का, उसने लागू किया था। फर्स्ट पोर्तुगीज गवर्नर कौन था वो? Alfonso de Albuquerque, Francisco de Almeida, Nuno da Cunha, none of the above. ये तीनों ही गवर्नर जो है फ्रेंड्स आप लोगों को याद रखने लायक है, जो आप लोगों ने याद रखने हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है आप लोगों के, प्लीज इसको याद रखेंगे सभी के सभी लोग। तीनों के बारे में ही कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ है जो आप लोगों को याद रखना है, जो पूछा जा सकता है इन तीनों के ही बारे में आप लोगों का, ठीक है। तो आप लोगों का जो पहला पुर्तगाली गवर्नर था वो था फ्रांसिस्को डी अल्मेडा। इसने ब्लू वाटर पॉलिसी, शांत जल की नीति या नीले जल की, नीले जल की नीति लेकर आया था, जिसके अनुसार इसका मानना था कि भाई जमीन पर कब्जा बाद में करेंगे, पहले समुद्र पर कब्जा मारो। तो इन जो अरब सागर है उसके ऊपर में कब्जा कर लिया था, जो भी जहाज आते थे उनको कार्टेज या फिर आप लोगों का एक पास लेना होता था उसको पुर्तगालियों से, अगर नहीं लेते थे तो उनके जहाज को डुबा दिया जाता था, माल लूट लिया जाता था। अल्फांसो डी अल्बुकर्क जो है ये सेकंड नंबर के गवर्नर थे, सेकंड गवर्नर पुर्तगाल के, और इन्होंने गोवा को जीता था, ठीक है, गोवा को, गोवा 1510 में गोवा को बीजापुर सल्तनत से जीत लिया था अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने। नीनो दा कुन्हा वो है जिसने 1530 में गोवा को कैपिटल बनाया था, गोवा जो है उसको राजधानी बना दिया था, राजधानी, राजधानी बना दिया था 1530 में। तो ये तीनों के तीनों आप लोगों को बता दिया।
जितना बढ़िया तरीके से आप लोग पढ़ोगे उतना ज़्यादा जो है फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पर में कर सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी लोग हैं यहाँ पर मैं जो पूछ रहे हैं कि सर रिवीजन बैच कैसे करना है, तो रिवीजन बैच देखिए seven six one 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 zero one one zero one, नीचे में भी नंबर आप लोगों का चल रहा है, या फिर nine six nine seven triple eight triple four इस नंबर पे आप लोग कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो। व्हाट्सएप भी कर दोगे तो भी आप लोगों को टीम मदद कर सकती है, या फिर Teaching pariksha ऐप जो है उसको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए आप लोग, वहाँ से भी आप लोगों को मिल जाएगा। ओके, तो ये आप लोग कर सकते हो, जिसके अंदर में आप लोगों की सारी की सारी जितने भी आप लोगों की चीज़ें मिल जाएंगी आपको। मीना जी निगेटिव मार्किंग नहीं है, निगेटिव मार्किंग नहीं होंगी। ओके, तो ये जो है फ्रेंड्स आप लोगों का जो है पूरा का पूरा लेक्चर था। आप लोग अगर चाहते हो कि और जो है क्वेश्चंस मैं आप लोगों को करवाऊँ फ्रेंड्स, तो आप लोग बता सकते हो। इसके अलावा Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे आप लोग, बेल आइकन दबा देंगे ताकि आप लोगों को, ठीक है, जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है वीडियोस की लिंक वगैरह टाइम टू टाइम मिलती रहे आप लोगों को। ओके, इसकी आप लोग रिवीजन करेंगे, सबसे ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करते रहिए, जितने क्वेश्चंस आप लोग कर सकते हो उतने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करिए, जितने बार क्वेश्चंस को देख सकते हो उतने ज़्यादा बार कीजिए आप लोग, उतना आप लोगों का फायदा होगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप लोगों को करना है, प्रैक्टिस अगर करनी है आप लोगों ने तो कमेंट करके मुझे बता सकते हो, शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे सेशन को। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए thank you very much friends, take care and bye, God bless you all, thank you very much everyone, thank you, bye.